हेलो बच्चों, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे, मस्ती से पढ़ाई कर रहे होंगे। I am Amarnath Anand, Anna sir, BTech from IIT Delhi and स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे जिसका नाम है ANNA ACADEMY Kota। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल से इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। I hope आपका जो सेकंड अटेम्प्ट JEE Mains का होने वाला है उसके डेट्स आ गए होंगे एंड आप पूरी मुस्तैदी से, पूरे मन से अब इस सेकंड अटेम्प्ट को फोड़ने वाले होंगे, है ना। फिर भी अगर कुछ चीजें पेंडिंग रह गई हो शंखनाद सीरीज की तो आप उसको डेफिनेटली कर लीजिएगा, या संकल्प पीवाईक्यू सीरीज के, के अगर कुछ आपने चैप्टर छोड़ रखे हैं तो उसको कर लीजिएगा, सो that कि ये आपके लिए काफी बेनिफिशियल है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने इसको बहुत अच्छी तरीके से किया है और उसका काफी फायदा भी उठाया है। तो आज इसी क्रम में हम करने वाले हैं प्रोबेबिलिटी का वन शॉट लेक्चर, है ना। और इसमें हम थ्योरी भी रिवाइज करने वाले हैं और ऑफकोर्स JEE Mains 2023 के प्रोबेबिलिटी के सवाल भी लेने वाले हैं। अगर मैं प्रोबेबिलिटी की बात कहूं तो देखो यार, प्रोबेबिलिटी के बारे में सीधा सीधा कह सकता हूं कि इसका वेटेज रहता है। आ, बहुत सारे सेशंस में ऐसा भी हुआ है JEE Mains 2023 में कि भाई एक से ज्यादा भी सवाल रहे हैं, यानी कि प्लस एट तक भी जा सकता है आंकड़ा। अगर आपने अगर प्रोबेबिलिटी की बेसिक समझ को अगर अच्छी तरीके से डेवलप कर लिया है तो इस तरह के चैप्टर से मेरे ख्याल से डरने की जरूरत नहीं होती है, अगर आपने इसको बेसिक और फंडामेंटल से सीख रखा है तो, ठीक है ना। तो इसलिए काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमारा एक वेक्टर का रहता है, थ्री डी का रहता है आपका, और एक कॉम्प्लेक्स नंबर का रहता है, और एक स्टैटिस्टिक्स का रहता है। वैसे तो मैंने सोचा था कि वेक्टर और थ्री डी का साथ में ही रिकॉर्डेड लेक्चर आपको दे देंगे, आ, लेकिन जब मैंने उसको फ्रेम किया है ना, उसकी पीडीएफ वगैरह को बनवाया, पीपीटीज को, आ, तो I saw कि मतलब काफी सारा कंटेंट उसमें है वेक्टर और थ्री डी का, तो वो इकट्ठा करना थोड़ा सा इकट्ठा लेक्चर मुश्किल है, तो उसके दो अलग अलग लेक्चर्स आएंगे। आ, इसके बाद जो नेक्स्ट आने वाला है that is of vectors, है ना। आप कोशिश करेंगे कि एज सुन एज पॉसिबल सारी चीजें हम आपके लिए कंप्लीट कर दें, तो आप भी इसको आ, देखते रहिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। ओके, आ, सबसे पहले तो प्रोबेबिलिटी में अगर हम बात करें तो प्रोबेबिलिटी है क्या, है ना। What is probability? Probability को खुद में कैसे डिफाइन करें? आ, तो वैसे तो हम लोग इसको आ, बोलते हैं mathematics of chance, right? Mathematics of chance. Mathematics of chance क्यों? क्योंकि इसमें हम जनरली क्या करते हैं, we calculate the chances of happening और not happening of an event. जो अनसर्टेन इवेंट्स हैं, अनसर्टेन इवेंट्स है, आपको पूछे इवेंट क्या है तो इवेंट का डेफिनेशन अपन देखेंगे, लेकिन अभी इस वर्ड को यूज करना ही पड़ेगा। अनसर्टेन इवेंट्स हैं, उसकी प्रोबेबिलिटी को कैलकुलेट करना है ना, चांसेस ऑफ हैपनिंग और not happening को कैलकुलेट करना, and that's why it is called as mathematics of chance. और इसको अगर हम और भी समझने की कोशिश करें तो this is branch of statistics. Statistics मेरे ख्याल से आपने सुना ही होगा, ब्रांच ऑफ स्टैटिस्टिक्स और which deals with the chances of measuring happening और not happening of a event. तो कुल मिला के बस ये है कि हम इस पूरे चैप्टर में uh, कि किसी भी इवेंट के होने की प्रोबेबिलिटी, नहीं होने की प्रोबेबिलिटी, इन सब पे ही बात करने वाले हैं।
But before going into this chapter आपको एक चीज बतलाऊंगा, हमेशा ध्यान रखिएगा प्रोबेबिलिटी में कि इवेंट के नेचर कैसा है वो आ, या आ, जो आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं वो कैसा है, वो अच्छे से समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना। और साथ ही साथ वो कैसे हो रहा है, जिस इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है वो किस तरीके से घटित हो रहा है, उसके बारे में भी समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। बीच में एक जगह आएगी जिसको हम लोग कहेंगे कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, वहां पर थोड़ा सा अपनी पकड़ को और मजबूत बनाना, हालांकि वो बहुत खतरनाक चीज नहीं होती है, बहुत सिंपल और बेसिक कॉमन सेंस वाली चीज होती है, बट कुछ चीजें हैं जो बच्चे वहां मिस कर जाते हैं, उसको मैं थोड़ा एम्फेसाइज भी करूंगा, बट आप भी खुद से सुनिएगा कि वहां पे मैं क्या कह रहा हूं। अभी हम स्टार्ट करते हैं प्रोबेबिलिटी के डेफिनेशन तक पहुंचने की। प्रोबेबिलिटी के डेफिनेशन तक अगर पहुंचने की बात करेंगे तो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो थोड़ा सा हमें पहले से क्लैरिटी होना चाहिए, है ना। I hope इसकी क्लैरिटी होगी, बट फिर भी मैं अपनी तरफ से आपको ये सारी चीजें समझा देता हूं एक बार फिर से, है ना। सबसे पहली चीज आप देख रहे होंगे रैंडम एक्सपेरिमेंट या फिर एक्सपेरिमेंट। या तो आप रैंडम एक्सपेरिमेंट वर्ड यूज करते हैं या फिर एक्सपेरिमेंट वर्ड यूज करते हैं, समझ में आएगा आपको। पूछे व्हाट इज रैंडम एक्सपेरिमेंट या एक्सपेरिमेंट, तो सिंपल है, एनी एक्शन या ऑपरेशन, कोई भी ऐसा एक्शन या ऑपरेशन जिसके दो या दो से ज्यादा आउटकम्स हो, कोई भी ऐसा आउटकम, कोई भी ऐसा एक्शन या ऑपरेशन जिसमें दो या दो से ज्यादा आउटकम है। जैसे कि हम एक सिक्के को उछालते हैं, एक सिक्के को जब आप उछालते हैं तो ऑफ कोर्स हम लोग बोल सकते हैं कि दो तरह के आउटकम्स आ सकते हैं, that is head and tail, है ना, हेड एंड टेल। आपको बोले कि सर एक बार मैंने सिक्का उछाला था, वो जमीन पे सीधा सीधा ऐसे खड़ा हो गया, आ, तो भाई आ, उसको हम थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी में इंक्लूड नहीं करते हैं अनलेस की मेंशन हो। जैसे हो सकता हो किसी क्वेश्चन में ऐसा मेंशन हो कि हेड आएगा टेल आएगा, या फिर सिक्का सीधा सीधा वर्टिकली ऐसे, है ना, हो जाएगा। तो अगर वैसा कुछ मेंशन है तब तो आपको उसको अकाउंट में लेना पड़ेगा, बट अगर ऐसा कुछ मेंशन नहीं है तो हम सिर्फ इतना मानते हैं कि या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा। आ, जैसे एक डाइस है, बचपन में आपने देखा होगा लूडो का, सांप सीढ़ी का, इन सब का गेम खेला होगा, तो डाइसेस होते हैं। तो डाइसेस को जब हम फेंकते हैं, थ्रो करते हैं, आ, तो ऑफकोर्स डाइस पे या तो वन आता है या टू आता है, थ्री फोर फाइव सिक्स, तो it has more than two outcomes, like six outcomes, right. तो हम इसको एक्सपेरिमेंट कह सकते हैं या फिर जो भी है आप रैंडम एक्सपेरिमेंट कह सकते हैं। ऐसे ही अगर आपने ताश, पत्ते, कार्ड्स, है ना, देखा होगा, तो कार्ड्स में जनरली 52 प्लेइंग कार्ड्स होते हैं और 52 प्लेइंग, प्लेइंग कार्ड्स में कोई बोलता है एक कार्ड निकालो, तो ऑफकोर्स हम लोग बोले कि 52 आउटकम्स आर देयर, तो ऑफकोर्स हम लोग बोल सकते हैं कि this can be also considered as experiment या फिर रैंडम एक्सपेरिमेंट। तो मेरे ख्याल से ये टर्म समझ में आ गया होगा कि अगर कभी भी एक्सपेरिमेंट या रैंडम एक्सपेरिमेंट के बारे में बात हो रही है मेरे भाई, तो I hope it is very much clear कि रैंडम एक्सपेरिमेंट का मतलब हम क्या कह रहे हैं ना, रैंडम एक्सपेरिमेंट का मतलब हम क्या कह रहे हैं, ठीक है ना, कि हम लोग बोले कि कोई भी ऐसा एक्शन या ऑपरेशन जिसके दो या दो से ज्यादा आउटकम्स हो, है ना। अब ये कोई एक्सपेरिमेंट जब आप करते हैं तो उसके डिफरेंट आउटकम्स होते हैं, राइट। तो वो जो आउटकम्स का जो सेट है, है ना, उसको हम लोग कहते हैं गाइस सैंपल स्पेस।
वो जो आउटकम्स का जो सेट है, है ना, आउटकम्स का जो सेट है, कंप्लीट सेट। जैसे अगर हम एक डाइस को थ्रो करते हैं तो 1 2 3 4 5 6, तो ये जो भी सेट है 1 2 3 4 5 6 का, इसको हम क्या कहते हैं, सैंपल स्पेस। यानी कि कोई भी रैंडम एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट करने के बाद जो भी टोटल आउटकम्स का सेट होगा उसको हम लोग टेक्निकली, टेक्निकल भाषा में क्या कहते हैं, सैंपल स्पेस। तो set of all possible outcomes of an experiment, है ना, is called as sample space of the experiment, है ना। And each outcome is called as a sample point, है ना। हर एक आउटकम को हम क्या कह सकते हैं, एक सैंपल पॉइंट कह सकते हैं। जैसे एक्सपेरिमेंट में थ्रोइंग अ कॉइन, तो जैसे मैंने बताया कि दिस इज हेड या फिर टेल, तो हेड और टेल के जो सेट है उसको हम लोग क्या कहते हैं, टेक्निकली सैंपल स्पेस। एच को भी हम एक सैंपल पॉइंट कह सकते हैं, टी को भी हम एक सैंपल पॉइंट कह सकते हैं। अगर कोई बोलता है कि एक इवेंट है इवन, अब बोलोगे इवेंट क्या है, तो सैंपल स्पेस का जो सबसेट है उसको हम इवेंट कह सकते हैं ना। सैंपल स्पेस का जो सबसेट है, कोई भी सबसेट, कोई बोले नल सेट भी सबसेट होता है सर, उसको भी इवेंट कह सकते हैं, हाँ भाई, है ना। तो बोले कि इवन कोई बोलता है कि हेड अकर्स, तो एक इवेंट हो गया, टेल अकर्स एक और इवेंट हो गया, है ना। तो इस तरीके से हम इवेंट्स वगैरह डिफाइन करते हैं, ठीक है। थोड़ा आगे चलते हैं। एक्सपेरिमेंट थ्रोइंग टू कॉइन्स, दो कॉइन्स थ्रो करोगे तो head head, head tail, tail head या फिर टेल टेल, है ना। इनको डिफरेंट मानेंगे ना, statistically they are two different sample points. तो इस चीज को समझिएगा, है ना, इस चीज को समझिएगा। अब कोई बोलता है कि इवेंट डिफाइन किया एटलीस्ट वन हेड, यानी कम से कम एक हेड, तो उसमें क्या क्या आएगा, दो हेड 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 टेल आएगा, टेल हेड आएगा और हेड हेड भी आएगा, क्योंकि कम से कम एक की बात हो रही है ना। एग्जैक्टली वन टेल, तो कैसा इवेंट आएगा, हेड टेल या फिर क्या आएगा बच्चों, टेल हेड। थ्रोइंग अ डाइस, तो उसमें सैंपल स्पेस आपको पता है 1 2 3 4 5 6 का। कोई बोलता है गेटिंग एन इवन नंबर एक इवेंट है, तो हम लोग गेटिंग एन इवन नंबर एक इवेंट है, तो इसमें क्या क्या आएगा, इंक्लूड होगा, इस इवेंट में कौन कौन इंक्लूड होगा, 2 4 एंड 6। तो इस तरीके से आपको सोचना पड़ेगा, है ना, आगे चल के। थ्रोइंग थ्री कॉइन्स, तो मेरे ख्याल से आप देख लीजिएगा, है ना, आ, कुछ गड़बड़ हो तो देख लीजिएगा, बाकी मेरे ख्याल से आ, सही होगा most probably. Event of an experiment, है ना, जिसके बारे में भी मैं बोल रहा था, इवेंट ऑफ एन एक्सपेरिमेंट। तो an event is defined occurrence of situation, मतलब इसमें मोटा मोटा भाषा में आप ऐसे समझिए कि कोई भी सैंपल स्पेस का एक सबसेट एक इवेंट कहलाएगा। कोई भी सैंपल स्पेस का सबसेट क्या कहलाएगा, इवेंट कहलाएगा, जो मैंने अभी आपको बतलाया है ना। Event is subset of sample space, मतलब आप बस इस पे ही फोकस कीजिए, है ना, बहुत ज्यादा डेफिनेशन लिखने की कोशिश मत कीजिएगा, बस मेरे ख्याल से ये समझ लीजिए, ये बेस्ट है ना। और कहते हैं if outcome of an experiment is an element of A we say that event A has occurred. जैसे मान लीजिए आपने एक डाइस को फेंका है ना, एक डाइस को फेंका और उसका सैंपल स्पेस आपको समझ में आ ही गया 1 2 3 4 5 6। सेकंड थिंग इज कि अगर कोई एक बंदा इवेंट इसका डिफाइन कर रहा है गेटिंग एन ऑड नंबर 1 3 5, एक इवेंट ये हो गया, है ना। और मान लीजिए कि हम लोगों ने एक इवेंट डिफाइन किया गेटिंग एन इवन नंबर 2 4 6 हो गया।
तो सपोज कर लीजिए कि हमने डाइस थ्रो किया और वन आया, तो हम लोग इस केस में क्या कहते हैं कि इवेंट E one has occurred. लेकिन कोई पूछे कि E two has occurred, answer is no, E two has not occurred, है ना। तो इसमें से अगर कोई बोले कि थ्री आ गया सर थ्रो करने पे, तो भी बोलेंगे क्या ई वन अकर किया है, आंसर इज यस। कि अगर थ्री आया है तो भी आप बोलेंगे क्या कि ई वन अकर किया। कोई बोले फाइव आया है तो सर, तो हम बोलेंगे यस डेफिनेटली। लेकिन कोई बोलता है टू आया है तो क्या ई वन अकर किया, आंसर इज नो। फिर उस केस में हम लोग बोलेंगे कि E two has occurred, E one does not has occurred, है ना। Five is an five is called as impossible event, impossible मतलब आप समझ गए होंगे, and S is called as sure event. Sample space तो श्योर इवेंट होगा ही ना यार, कि आपने एक डाइस थ्रो किया और कोई एक इवेंट बना दे one two three four five six का एक डाइस को थ्रो करने के बाद, तो you have made sample space as an event, तो दिस विल डेफिनेटली अगर इन्हीं में से कोई ना कोई आने वाला है, तो इसलिए सैंपल स्पेस को हम लोग क्या बोलते हैं, श्योर इवेंट, मतलब उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी वन। लेकिन इम्पॉसिबल इवेंट का मतलब हो गया कि उसकी प्रोबेबिलिटी होगी जीरो। कोई बोले कि सर मैंने डाइस को थ्रो किया और फेस सेवन आ गया, तो ऐसा तो नहीं होगा ना, क्योंकि one two three four five six है तो सेवन तो नहीं आ सकता, that is an impossible event, right, that is an impossible event है। या कोई बोले कि सर मैंने डाइस को थ्रो किया one two three four five six उसके फेसेस पे था और सर आउटकम जो था ना वो वन पॉइंट फाइव आ गया, तो दैट इज ऑब्वियसली बात है एन इम्पॉसिबल इवेंट है ना। तो मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि ये भी एक इवेंट है और इम्पॉसिबल इवेंट है, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या रही होगी जीरो, ठीक है। अब हम जो डेफिनेशन की बात करते हैं ना बच्चों प्रोबेबिलिटी की, उसमें तीन इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। उन तीनों इंपॉर्टेंट टर्म्स को अच्छे तरीके से समझना is very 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 necessary, है ना। उन तीनों टर्म्स को अच्छी तरीके से समझना is very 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 necessary. उसमें जो सबसे पहला टर्म है that is equally likely event, that is equally likely event. नाम सुन के ही ऐसा लग रहा है इक्वली लाइकली, है ना। इक्वली लाइकली मतलब सारे इवेंट्स के होने की प्रोबेबिलिटी बराबर बराबर होगी, है ना। यहां पे आप देख भी सकते हैं कि note that events which are equally likely are also called as equiprobable, are also called as equiprobable, है ना। तो यानी कि जिन भी इवेंट्स के होने की जो प्रोबेबिलिटीज है वो बराबर बराबर है, उनको इक्वली लाइकली कह सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे देखते हैं, जैसे मैंने एक सिक्के को उछाला, तो अगर एक सिक्के को उछाला तो हेड आएगा या टेल आएगा। अगर सिक्का बायस नहीं है, अगर सिक्का कॉइन फेयर है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो हेड के आने के चांसेस होंगे वही टेल के आने के भी चांसेस होंगे। एक डाइस को हम थ्रो करते हैं और ये एक अनबायस्ड डाइस है, तो हो सकता हो कि हम लोग जब गेम खेल रहे हो और थ्रो कर रहे हो डाइस को, तो कोई उधर चिल्ला रहा हो कि सर तीन आएगा, तीन आएगा, तीन आएगा, छह आएगा, छह छह छह। बहुत लोग अलग अलग तरीके से अपने डिमांड करते हैं। बहुत बार होता है कि सर एक पे अटक गया है तो एक आ जाए, एक आ जाए, तो हम बोलते हैं ऐसा कि ये आ जाए, ये आ जाए, है ना। लेकिन हमें भी पता है कि सभी फेसेस के, अगर अनबायस्ड है, सभी फेसेस के आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, बराबर बराबर, यानी कि वन आएगा, टू आएगा फेस, थ्री फेस आएगा, फोर्थ फोर फेस आएगा, या फाइव या सिक्स वाला, सबके आने की प्रोबेबिलिटी बराबर बराबर है। मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आ रही है, अगर अनबायस्ड आपका डाइस है तो। तो हम लोग इस तरह के इवेंट्स को हम लोग क्या कह सकते हैं, इक्वली लाइकली, है ना, सॉरी, इस तरह के हम इवेंट्स को हम क्या कह सकते हैं, इक्वली लाइकली इवेंट। या फिर आप यूं भी सोच लीजिए कि अगर कोई भी दो इवेंट्स जो आपने डिफाइन किया है ऑन ए सैंपल स्पेस, कोई भी दो इवेंट अगर आपने डिफाइन किया है ऑन सैंपल स्पेस और दोनों की प्रोबेबिलिटी बराबर है, तो हम उसकी, हम उसको क्या बोल सकते हैं, इक्वली लाइकली इवेंट। तो मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। एक होता है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट, नाम से ही समझ में आ रहा है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स, या इसको हम लोग डिसजॉइंट इवेंट भी कहते हैं। डिसजॉइंट सेट वगैरह पढ़ा होगा तो आपने वहां पे म्यूचुअली एक्सक्लूसिव या डिसजॉइंट सेट इस तरह के टर्म्स सुने होंगे, है ना। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव जैसे अगर दो इवेंट ए और बी हैं, अगर दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं तो दोनों के साथ साथ होने की प्रोबेबिलिटी विल बी जीरो, दोनों के साथ साथ होने की प्रोबेबिलिटी विल बी जीरो। अगर दो इवेंट है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो हम सिंपल सी बात कह सकते हैं कि भाई दोनों के साथ साथ होने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, जीरो होगी। या फिर यूं भी कह सकते हैं कि occurrence of one rules out the occurrence of any other event, है ना। Occurrence of one rules out the occurrence of any other event. जैसे सपोज कर लीजिए हमने जो अभी थोड़ी देर पहले ये एग्जांपल देखा था, है ना, कि हमने हमने क्या किया, एक डाइस को थ्रो किया और उसके थ्रो पे once I have thrown the dice, है ना, एक ही बार थ्रो किया है ना, और हमने दो अलग अलग इवेंट्स डिफाइन किए, एक तो ऑड फेस आया और दूसरा इवन फेस है। कोई बोले सर ये दोनों इवेंट्स कैसे हैं, तो हम लोग बोल सकते हैं कि this two events are mutually exclusive, क्योंकि ये दोनों इवेंट साथ साथ नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि अगर वन थ्री फाइव आया है यानी ऑड फेस आया है तो इवन नहीं आएगा, और अगर इवन फेस आया है तो ऑड नहीं आएगा, है ना। मेरे ख्याल से ये बात क्लियर हो रही होगी कि ये दोनों इवेंट्स कैसे हैं आपके म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, मतलब दोनों के साथ साथ अकर करने की जो प्रोबेबिलिटी है वो है शून्य, है ना। आ, ऐसे ही और भी एग्जांपल्स आप सोच सकते हैं। जैसे मान लो एक पेयर ऑफ डाइस थ्रो कर रहे हैं और पेयर ऑफ डाइस थ्रो करने के बाद जो फेसेस आ रहे हैं ना, टॉप फेसेस आ रहे हैं, उनके सम को हम रिजल्ट कहते हैं। मान लीजिए कोई, तो जैसे मान लीजिए कि दोनों डाइस को आपने थ्रो किया, वन आया वन आया, तो सम ऑफ फेसेस टू, तो हम लोग बोलेंगे स्कोर कितना है इसका टू। अगर वन थ्री आया तो हम लोग बोलेंगे सम वन और थ्री का कितना हो गया फोर, तो स्कोर हो गया फोर। तो आप यहां सोच सकते हैं कि अगर हम लोग बोलें कि getting a total of seven and getting a total of eleven, जैसे अगर हम लोग मान लो कि पेयर ऑफ डाइस को एक बार थ्रो करते हैं और दो इवेंट डिफाइन करते हैं, है ना, getting a pair, sorry pair of dice को थ्रो करने को एक हम लोग एक्सपेरिमेंट कहते हैं, पेयर ऑफ डाइस को, है ना, थ्रो करने को, और उसमें हम दो इवेंट डिफाइन करते हैं। इवेंट्स के कौन कौन से हैं कि getting a sum of seven और गेटिंग अ सम ऑफ इलेवन। तो अगर मैं पूछूं आपसे कि getting a sum of seven getting a sum of eleven are the two mutually exclusive, तो आंसर इज यस, क्योंकि अगर आपने पेयर ऑफ डाइस थ्रो किया है और sum of the faces seven है तो डेफिनेटली इलेवन नहीं है, और सम ऑफ द फेसेस इलेवन है तो डेफिनेटली सेवन नहीं है, तो इनको म्यूचुअली एक्सक्लूसिव कहेंगे। हाँ, बट अगर सपोज कर लो कि मैंने ऐसा कहा कि मैंने एक पेयर ऑफ डाइस को लुढ़काया और सम ऑफ द फेसेस मान लीजिए कि 10 एक इवेंट डिफाइन किया, सम ऑफ द फेसेस 10 एक इवेंट डिफाइन किया और दूसरा इवेंट डिफाइन किया गेटिंग डबलेट, दूसरा इवेंट डिफाइन किया गेटिंग डबलेट, तो क्या ये दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं? Answer is no, they are not mutually exclusive, क्योंकि जब 5 5 आएगा बच्चों तो आपको एक डबलेट भी मिलेगा और सम ऑफ द फेसेस 10 भी मिलेगा। तो मेरे ख्याल से म्यूचुअली एक्सक्लूसिव के बारे में आप इतना ही समझ लीजिए कि अगर एक अकर करता है, एक इवेंट अकर करता है तो सबको रूल आउट कर देता है बाकी सबको, है ना, या फिर इवेंट्स के साथ साथ अकर करने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, जीरो। तो events are said to be mutually exclusive if their simultaneous occurrence is impossible. Simultaneous occurrence, two events A and B defined on an experimental performance, experimental performance मतलब सैंपल स्पेस जो भी होगा, है ना, are said to be mutually exclusive, disjoint या फिर इनकम्पैटिबल वर्ड भी यूज कर सकते हैं आप, है ना। If occurrence of one rules out, है ना, rules out the simultaneous occurrence of both, uh, ये rules out the occurrence of any other event, है ना, मतलब हम ऐसा समझ लें कि एक का अकरेंस जो है बाकियों के अकरेंस को रूल आउट कर दे, ठीक है ना। Note that in the language of mathematics probability of a sure event is 1 और probability of impossible event is 0, ये तभी मैंने आपको बतलाई। और साथ ही साथ हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, अगर मतलब ए और बी दो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं, है ना, ए और बी कैसे बच्चों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं, तो इनके साथ साथ अकर करने की प्रोबेबिलिटी 0 है, मतलब P A intersection B is equal to 0, P A intersection B equal to 0, मतलब साथ साथ अकर करने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी बच्चों, 0। एक होता है फिर एग्जॉस्टिव इवेंट, एग्जॉस्टिव इवेंट्स, जैसे अगर कोई पूछे कि सर मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया और एक्सपेरिमेंट के बेसिस पे मैंने कुछ इवेंट्स डिफाइन कर दिए हैं, अब ये एग्जॉस्टिव है या नहीं, तो एग्जॉस्टिव कब होगा, देखो इंग्लिश में मत जाना, जो मुद्दे की बात बतला रहा हूं वो समझ लेना है ना। तो हमने क्या बोला है कि हमने एक एक्सपेरिमेंट डिफाइन किया सर, ठीक है, और उस एक्सपेरिमेंट का कोई सैंपल स्पेस आया होगा, उसके बेसिस पे हमने कुछ इवेंट डिफाइन कर दिए। अब वो जो इवेंट डिफाइन किए हैं सर, हम जानना चाहते हैं कि वो एग्जॉस्टिव है या नहीं। तो ले लेके एग्जॉस्टिव ये तभी होंगे बच्चों जब उनका यूनियन जो है वो सैंपल स्पेस दे दे, जब उनका यूनियन क्या हो, सैंपल स्पेस। जैसे कि अगर कोई, अभी थोड़ी देर पहले मैंने कुछ एग्जांपल्स दिए, जैसे ये है थ्रोइंग अ कॉइन, अब इसका सैंपल स्पेस है गाइस हेड एंड टेल, और इसमें दो इवेंट हमने डिफाइन किए, हेड अकर्स एंड दूसरा है टेल अकर्स। अगर कोई पूछे कि सर क्या ये दोनों इक्वली लाइकली इवेंट है, answer is yes, they are equally likely event. अगर ये कॉइन कैसा है आपका फेयर कॉइन है, ठीक है, कोई बोले are the two mutually exclusive, answer is yes, they are mutually exclusive as well. कोई बोले कि क्या ये एग्जॉस्टिव है, आंसर इज यस। क्यों? क्योंकि इन दोनों का जो यूनियन है E one union E two This is nothing but sample space. तो मैंने आपको फिर से एक बार बतलाने देना है कि अगर हम मान लीजिए कि कोई एक एक्सपेरिमेंट करते हैं और उस एक्सपेरिमेंट का एक सैंपल स्पेस आता है, उस सैंपल स्पेस में हमने कुछ इवेंट्स डिफाइन किए हुए होते हैं, है ना। तो अगर मैंने कुछ इवेंट्स डिफाइन किए हुए होते हैं तो उनको हम एग्जॉस्टिव कब कहेंगे उन इवेंट्स को, जब उन सब का यूनियन सैंपल स्पेस आ जाए तो उनको हम क्या कह सकते हैं, एग्जॉस्टिव, है ना। उनको हम क्या कह सकते हैं, एग्जॉस्टिव। और कोई है तो देख सकते, हाँ, इन इस पे भी देख लेते हैं। जैसे हमने बोला कि भाई एक सैंपल स्पेस आपने देख ही लिया, एक डाइस को थ्रो किया, एक डाइस को थ्रो किया तो हमारे पास 1 2 3 4 5 6 आ गया। अब हमने दो इवेंट्स डिफाइन कर दिए, E1 और E2, odd face even face, है ना। अभी जैसे मैंने पूछा कि are the two equally likely, answer is yes, क्योंकि इसमें भी तीन फेवरेबल केस हैं आउट ऑफ 6 और इसमें भी तीन फेवरेबल केस हैं आउट ऑफ 6, तो ये दोनों कैसे हो गए, इक्वली लाइकली, अनबायस्ड डाइस है ना, फेयर डाइस है मतलब। आ, दूसरी बात कि क्या ये दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, आंसर इज यस, अभी अभी सिखाया मैंने आपको। और तीसरा, अगर कोई बोलता है कि क्या ये एग्जॉस्टिव है, आंसर इज यस, ये एग्जॉस्टिव भी हैं। कैसे एग्जॉस्टिव है, क्योंकि इन दोनों का जो यूनियन होगा that is nothing but the sample space. तो मेरे ख्याल से एग्जॉस्टिव इवेंट का भी आपको सीन क्लियर होगा, ठीक है। मान लो कि आ, आपने कोई एक सैंपल स्पेस एस है और उस पर एन इवेंट्स डिफाइन किया, like E one, E two, E three till E N. इनको हम एग्जॉस्टिव कब बोलेंगे, जब E one union E two union E three till E N, ये क्या कि, किसके बराबर आ गया, सैंपल स्पेस। तो अगर ये सैंपल स्पेस के बराबर आ गया तो डेफिनेटली इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, एग्जॉस्टिव सेट ऑफ इवेंट्स। क्या कह सकते हैं, एग्जॉस्टिव सेट ऑफ इवेंट। जैसे मान लीजिए कि हम लोग के पास 52 प्लेइंग कार्ड्स हैं, है ना, तो हम लोग इवेंट क्या है, सॉरी एक्सपेरिमेंट क्या है, ड्रॉइंग अ कार्ड वंस, मतलब हम उसमें से एक पत्ता खींच रहे हैं, खींच रहे हैं, है ना। हमारे पास 52 प्लेइंग कार्ड्स हैं, ऑफ कोर्स 52 प्लेइंग कार्ड्स में जोकर्स नहीं आते हैं, है ना, मेरे ख्याल से प्लेइंग कार्ड्स के बारे में उनका आइडिया होगा। uh, तो हम लोगों के पास 52 प्लेइंग कार्ड्स हैं और हम लोग बोल रहे हैं क्या कि सिंपल सी बात है कि उसमें से हम लोग एक पत्ता खींच रहे हैं, निकाल रहे हैं एक पत्ता, है ना। अब अगर हम इसके बेसिस पे मान लीजिए तीन इवेंट डिफाइन करते हैं, मान लीजिए पहला इवेंट है गाइस गेटिंग हार्ट, दूसरा इवेंट है गेटिंग स्पेड और तीसरा है मान लीजिए गेटिंग क्लब।
आ, इन तीनों इवेंट्स के बारे में एक बार देखते हैं ना, क्योंकि देखो आपको पता है कि हार्ट के भी तेरह पत्ते होते हैं बावन में, तेरह पत्ते आपके स्पेड के भी होते हैं और तेरह पत्ते पत्ते आपके क्लब के भी होते हैं ना। हार्ट मतलब वही <laughs> हार्ट वाला निशान वाला जो पत्ता होता है, स्पेड हुक्म जो काले रंग का होता है, काला पान भी बोलते हैं, पान भी बोलते हैं ना, इस तरह के शेप का रहता है, ब्लैक कलर कार्ड होता है, है ना। और चिड़ी है ना, क्लब, तो उसका कुछ इस तरह से होता है, ये भी ब्लैक कलर कार्ड होता है, इसके भी तेरह पत्ते होते हैं ना, इसके भी तेरह पत्ते होते हैं। तो आ, मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर होगा, है ना, ये हार्ट लाल लाल है ना, तो सबके तेरह तेरह पत्ते हैं ना, हार्ट के, स्पेड के और क्लब के। अब इन तीनों इवेंट्स के बारे में अगर कोई मुझसे पूछता है कि are the three events equally likely, answer is yes, क्योंकि इसमें भी तेरह फेवरेबल सिचुएशंस, इसमें भी तेरह और इसमें भी तेरह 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 सॉरी तेरह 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 कार्ड्स है ना। अब दूसरी बात हम लोग यहाँ पे कहते हैं कि क्या ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है? Answer is yes, mutually exclusive है, क्योंकि अगर आपने कार्ड निकाला, अगर वो हार्ट का कार्ड है तो ऑफकोर्स स्पेड का नहीं है, क्लब का नहीं होगा, है ना। तो यानी कि एक का अकरेंस बाकियों के अकरेंस को रूल आउट कर देगा। बट क्वेश्चन है कि क्या ये एग्जॉस्टिव है? Answer is now no, they are not exhaustive, क्योंकि इन तीनों का यूनियन सैंपल स्पेस नहीं आएगा। सैंपल स्पेस से बावन पॉइंट्स होंगे, फिफ्टी टू पॉइंट्स होंगे। आ, आप देख सकते हैं कि इसमें जैसे हार्ट में तेरह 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 उनतालीस है, तो यानी ये इक्वली लाइकली है, they are mutually exclusive but they are not exhaustive. हाँ, अगर मैं एक इवेंट ई फोर डिफाइन करूं, getting diamond, diamond is a red colour card है ना, ईंट भी बोलते हैं, ठिकरी भी बोलते हैं बहुत जगह, है ना, गेटिंग डायमंड है ना, ये ये चीज है ना, गेटिंग डायमंड। तो हम लोग बोल सकते हैं कि अगर अब चार इवेंट डिफाइन है और अब इन चारों के बारे में पूछ रहा है कि are they equally likely, answer is yes, क्योंकि सब में तेरह होते हैं। दूसरा अगर कोई पूछता है कि are they mutually exclusive, answer is again yes. और इन चारों इवेंट के बारे में कोई बोलता है कि are they exhaustive, now the answer is yes, क्योंकि इन चारों का जो यूनियन है गाइस वो क्या आ जाएगा आपका सैंपल स्पेस। तो मेरे ख्याल से आपको एग्जॉस्टिव का भी मतलब समझ में आ गया होगा। Now we are moving to the classical definition of the probability. क्या कहता है भाई ये classical definition of the probability, कि अगर हम कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं और जिसके हम मान लेते हैं कि टोटल एन आउटकम्स है, और ये जो एन आउटकम्स हैं they are equally likely, mutually exclusive and exhaustive, है ना। तो हम लोग बोले कि if an experiment gives n possible outcomes which are equal, ये ध्यान रखना है ना, ऐसा है तभी ये डेफिनेशन काम करेगा भाई मेरे, है ना, equally likely, mutually exclusive and exhaustive. ये जो एन आउटकम्स है, जो हमने एक्सपेरिमेंट किया है, एन आउटकम्स आए हैं, वो एन आउटकम्स कैसे हैं भैया? Equally likely, mutually exclusive and exhaustive. And out of these, and out of these outcomes if m outcomes favours event A, अब क्या बोल रहे हैं कि हमने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसके एन आउटकम्स थे, वो जो एन आउटकम्स थे they were equally likely, mutually exclusive and exhaustive. और इसमें से अगर एम इवेंट्स हैं जो ए के सपोर्ट, ए के फेवर में हैं, तो अगर आप निकालते हैं प्रोबेबिलिटी ऑफ ए, जिसको हम पीए से डिनोट करते हैं, तो पीए कितने के बराबर हो जाएगा, एम अपॉन एन, है ना, एम अपॉन एन। और अगर एम एन से, ऑफ कोर्स अगर क्या एम एन से छोटा होगा, इनफैक्ट मैं इसको थोड़ा सा और अच्छी तरीके से लिख देता हूं कि एम की वैल्यू जो होगी वो जीरो से लेकर एन के बीच में होगी, है ना, एम की वैल्यू जीरो से एन के बीच में होगी, तो m upon n, n of course positive होगा, है ना। तो हम लोग बोले एम अपॉन एन की जो वैल्यू होगी गाइस वो जीरो से लेकर वन तक होगी, और इसका मतलब किसी भी इवेंट की जो प्रोबेबिलिटी होगी, है ना, that will be between zero से वन, है ना, that will be between zero से वन। तो इसलिए हम लोग कहते हैं कि किसी भी इवेंट की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो जीरो से वन के बीच की ही होगी, है ना। मेरे ख्याल से समझ गए होंगे, ये पोर्शन मैंने हटा दिया और ये समझने में मेरे ख्याल से कोई तकलीफ हुई नहीं होगी एज सच, है ना, ठीक है। अब एक चीज होता है कॉम्प्लीमेंट ऑफ एन इवेंट। अब कोई बोले कॉम्प्लीमेंट ऑफ एन इवेंट मतलब ऐसा कुछ क्या कि हाउ ब्यूटीफुल इवेंट इज, है ना। नहीं बेटा, वो कॉम्प्लीमेंट की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, है ना। आ, ए के नहीं होने को हम कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए कहते हैं ना, ए के नहीं होने को हम कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए कहते हैं। तो the set of all outcomes which are in S, यानी कि सैंपल स्पेस में है बट नॉट इन ए, मतलब ए के नहीं होने का। जैसे अगर इसको वेन डायग्राम से हम रिप्रेजेंट करें और मान लीजिए कि मान लीजिए कि इसमें एक इवेंट है, ये आपका सैंपल स्पेस हो गया, और इसमें एक इवेंट है ए। तो अगर ये ए है, ये वाला स्पेस अगर ए है, तो इसके बाहर का स्पेस, मतलब सैंपल स्पेस में तो है बट इसके बाहर के स्पेस को हम लोग क्या कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए। क्या कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए। और जनरली हम इसको ए सी, ए कॉम्प्लीमेंट या फिर ए बार या समटाइम्स ए डैश से भी रिप्रेजेंट कर देते हैं ना, ए डैश से भी रिप्रेजेंट कर देते हैं ना, लिखा हुआ होता है बेसिकली, ठीक है। तो अगर कोई पूछे कि what is the probability of A complement या प्रोबेबिलिटी ऑफ ए बार, तो ऑफ कोर्स टोटल आउटकम्स तो अभी भी एन है मेरे भाई। एम केसेस ए को फेवर कर रहे थे, तो कितने केसेस ए बार को फेवर कर रहे होंगे? तो अगर m cases out of n अगर ए को फेवर कर रहे हैं तो ए बार को फेवर करने वाले कितने केसेस हो जाएंगे भाई मेरे, एन माइनस एम। जैसे ही इसको अलग अलग कीजिएगा तो this is one minus m by n, है ना, one minus m by n. तो यानी कि पी ए कॉम्प्लीमेंट कितने के बराबर आ जाएगा दोस्तों, this is going to be one minus m by n. क्या हो गया, पी ए, पी ए तो पी ए, सॉरी पी ए। तो हम लोग लेंगे पी ए कॉम्प्लीमेंट कितने के बराबर हो जाएगा, वन माइनस पी ए, यानी कि पी ए यहां से लिख सकते हैं P A and plus P A complement, है ना। इसको चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो आप कि पी ए और plus P A complement This sum is going to be one, यानी हैपनिंग एंड नॉट हैपनिंग का जो सम होगा ये वन होगा। अब इसके भी बड़े अच्छे अच्छे यूज हैं, है ना। जैसे बहुत बार क्या होता है कि हमें किसी इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी होती है और वो इवेंट बहुत ही ज्यादा लेंदी होता है, मतलब बहुत सारे केसेस बन रहे होते हैं। इनफैक्ट ऐसा होता है बहुत बार कि ए के तो होने के बहुत सारे तरीके हो रहे होते हैं, लेकिन जो ए बार है उसके होने के हो सकता हो कि उससे कम तरीके हो रहे होंगे, है ना। तो हम इस तरह के केसेस में क्या करते हैं कि हम डायरेक्ट पीए नहीं निकालते हैं, फिर हम क्या करते हैं कि वन में से ए के नहीं होने के चांसेस को घटा देते हैं, and that is the very beautiful method, है ना। तो इसलिए हम अपनी थॉट प्रोसेस में इसको भी अभी से इंक्लूड करके चलें कि कभी ऐसे सवाल अगर मान लीजिए आपके पास आए जिसमें probability of A directly calculate करना मुश्किल हो रहा हो, तो आप ए कॉम्प्लीमेंट की प्रोबेबिलिटी को पहले निकाल लीजिए और फिर बोलिए हाउ ब्यूटीफुल यू आर, मतलब सॉरी, मतलब, अ, फिर आप निकाल सकते हैं पी ऑफ ए, ठीक है ना। आ, ये कह रहे हैं कि note that A and A complement makes an event a sure event and probability of a sure event is one. तो मेरे ख्याल से क्लियर ही है बात, ठीक है। उसके बाद एक चीज आती है जिसको हम लोग कहते हैं addition theorem. Addition theorem, addition theorem में हम लोग क्या कह रहे हैं कि भाई एक, अ, <laughs> एक्सपेरिमेंट किया है, सैंपल स्पेस आया भैया, तो सैंपल स्पेस को उससे डिनोट कर दिया है। अब उसमें भाई दो इवेंट हमने डिफाइन किए हैं, ए और बी। तो ये इवेंट है बच्चों ए, है ना, जो कि लिखा नहीं हुआ है लेकिन लिख देते हैं हम ए। ये कौन सा इवेंट है, बी, है ना, ये बी है। और ये पूरा जो है ये सैंपल स्पेस है। तो ये जो पोर्शन है जो आप व्हाइट में देख पा रहे होंगे ना, इसको हम लोग बोलते हैं A and B, A intersection B, है ना। नोटेशन में लिखेंगे तो ए इंटरसेक्शन बी, और बोलेंगे तो क्या होगा, ये बोलो ए एंड बी, बोलो क्या होगा, ए एंड बी। कोई पूछे सर ये वाला पोर्शन क्या है, ये वाला पोर्शन, तो ये वाला पोर्शन है ये ए इंटरसेक्शन बी बार, मतलब ए का होना और बी का नहीं होना। इस वाले रीजन में अगर आप देखेंगे तो बी नहीं हो रहा है, तो इसको हम लोग बोलते हैं कि ए का होना और बी का नहीं होना। ये वाला रीजन जो है बच्चों ये क्या है, ए और बी साथ साथ हो रहे हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं ए इंटरसेक्शन बी। अगर कोई पूछे इधर वाला रीजन सर, तो इधर बी हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ बी, तो बी इंटरसेक्शन ए बार, मतलब बी हो रहा है और ए नहीं हो रहा है। और ये वाला रीजन क्या हो गया फिर से एक बार, ए भी हो रहा है बी भी हो रहा है, तो ए एंड बी। और इसके बाहर जब बात करेंगे तो ना तो ए हो रहा है ना तो बी हो रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, A bar intersection B bar. क्या बोलते हैं, A bar intersection B bar. अभी बहुत बार क्या होता है ना कि हमें पी ए यूनियन बी निकालना होता है। अब तो बोले ए यूनियन बी क्या है गुरुजी, ए यूनियन बी ये पूरा स्पेस हो गया, ए यूनियन बी ये पूरा स्पेस हो गया। तो कोई बोले sir P A union B निकालना है, अच्छा तो, तो ये बहुत आसान है, this is P A intersection B bar plus P A intersection B plus B B intersection A bar. तो बात तो सही है, ऐसा तो निकल जाएगा। लेकिन जनरली आप क्वेश्चंस में क्या देखोगे कि पी ए दिया होगा, पी बी दिया होगा, पी ए इंटरसेक्शन बी दिया होगा, तो उसके टर्म्स में लिखना होगा हमें, है ना। तो चलिए देखते हैं कैसे लिखते हैं, है ना, कैसे लिखते हैं।
तो भाई इसमें हम लोग क्या कह रहे हैं कि सबसे पहले पीए लिख रहे हैं, पीए ये पूरा स्पेस पीए और ये स्पेस हो गया पीबी। तो हमने क्या किया, पीए और प्लस पीबी कर दिया। अब आप में से सारे समझदार बच्चों को दिख गया होगा कि जब सर आप पीए और पीबी जोड़ रहे हैं तो ये वाला रीजन जो है पीए इंटरसेक्शन बी वाला वो दो बार आ रहा है। तो अगर दो बार आ रहा है तो हमें तो एक ही बार चाहिए ना, पीए प्लस पीबी। तो ये वाला दो बार आ रहा है तो हमें इसको एक बार घटाना चाहिए कायदे से। तो इसलिए हम लोग क्या कहते हैं बच्चों कि जो पीए यूनियन बी है वो क्या होगा, पीए प्लस पीबी और माइनस क्या होगा, PA intersection B, and this is called as what, your addition theorem. इसको लिखने के लिए हम लोग बहुत तरीके से लिख सकते हैं ना, जैसे पी ए यूनियन बी तो है ही एक तरीका लिखने का। इसको लिखने का तरीका ए प्लस बी भी है। अगर आप ए प्लस बी भी लिखते हो तो भी उसका सेम मतलब लेंगे, है ना। पी ए और बी का भी मतलब सेम ही है। Probability occurrence of at least one A और बी, मतलब कम से कम एक का अकरेंस, मतलब कम से कम एक मतलब या तो सिर्फ ए या तो सिर्फ बी या फिर दोनों, कम से कम एक का मतलब। और इसको लिखने के भी अपने बहुत अलग अलग तरीके। एक तो हम लोगों ने बोला P A plus P B minus P A intersection B, आपने देखा। दूसरा हम ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे कभी सवाल मान लो ऐसा आ जाए कि which of the following represents P A union B, और मल्टीपल करेक्ट में सवाल आ गया, which of the following represents P A union B, multiple correct में आ गया। तो इसको लिखने के कई सारे तरीके हैं भाई, एक एक करके देख लेते हैं, है ना, धीरे धीरे ध्यान से देखिएगा। ये वाला तो अभी समझा ही दिया मैंने first part, P A plus P B intersection A bar. तो यानी पी ए देखो ना, ये पूरा पी ए, पी ए और ये वाला region P B intersection A bar, P B intersection A bar. तो P A plus P B intersection bar, तो सर उधर की साइड से करेंगे तो भी ऐसा लिख सकते हैं, आंसर is yes, PB और plus P A intersection B bar. तो हमने लिखा this is PB plus P A intersection B bar. फिर और कैसे लिख सकते हैं सर, तो भाई P A intersection B bar this region plus P A intersection B और plus P B intersection A bar, ये भी बतलाया था अभी, यहां देख लीजिए, है ना। या फिर हम ऐसा भी लिख सकते हैं वन माइनस वन में से बाहर का हिस्सा सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, वन में से P A bar intersection B bar हटा दीजिए। तो अब आप देखिएगा वन माइनस पी ए बार को ए कॉम्प्लीमेंट लिख दिया है, इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, है ना। या फिर आप ऐसे भी सोच सकते हैं, अभी आपने देखा था ना कि P A plus P A complement is one, है ना, अभी आपने देखा था। तो मैं ऐसा भी तो बोल सकता हूं कि भाई P A union B plus P A union B complement is equal to one, है ना, P D plus P D complement. तो पी ए यूनियन बी ऐसा भी लिख सकते हैं आप, P sorry one minus P A union B complement, एक आप चाहें तो और लगा दीजिए। तो मेरे ख्याल से सब चीज मैंने क्लियरली बतला दी है। अगर फिर भी कुछ लग गया हो उन्नीस बीस तो आप थोड़ा सा रोक कर इस वीडियो को फिर से पुनः देख लीजिएगा इस पार्ट को, सो that कि आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। गाइस आगे बढ़ते हैं। तो पी ए यूनियन बी का तो बता ही दिया, यही फिर से आ गया है। हाँ, आ, ये तो ठीक है, probability opposite of at least A और बी, मतलब at least of A of A और बी मतलब उसका ऑपोजिट हो जाएगा नीदर ए नॉर बी, है ना, नीदर ए नॉर बी, यानी कि हम लोग बोलेंगे क्या P A bar intersection B bar. तो भाई अगर ये निकालना है तो सीधा वन में से पी ए यूनियन बी घटा देंगे ना यार, तो मेरे ख्याल से बहुत बड़ी बकैती नहीं है, आप आराम से संभाल सकते हैं, है ना। अब एक चीज कहता है कि अगर मान लीजिए ए और बी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब क्या हुआ कि भैया दोनों साथ साथ अकर नहीं करेगा, दोनों साथ साथ अकर नहीं करेगा मतलब A intersection B has to be zero. A intersection B has to be zero का मतलब हो गया, देख लीजिए ध्यान से, अलग अलग डब्बे दोनों साथ साथ नहीं हो सकते, तो ए इंटरसेक्शन बी के प्रोबेबिलिटी तो जीरो हो गया, तो यानी कि सीधा सीधा क्या आएगा P A plus P B, क्या आ जाएगा सीधा सीधा P A plus P B. तो ये सब फॉर्मूले हैं, ध्यान से देख लीजिएगा बच्चों, है ना। आ, अगर कोई बोलता है probability any two exactly one of A और B occurs, exactly one of A और बी अकर्स अगर कहता है तो ध्यान से देखिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है। एग्जैक्टली वन ऑफ ए और बी अकर्स का मतलब हुआ बच्चों कि ये वाला portion exactly A not B, है ना, ये वाला portion exactly B not A. तो ये रीजंस ऐसे हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ ए हो रहा है बी नहीं, और ये वाला रीजन सिर्फ और सिर्फ ए हो रहा है और बी नहीं। इसको भी ऐसे हम लिख सकते हैं अलग अलग तरीके से। आ, बेसिक जो होता है वो देख लेते हैं ना, मुद्दे वाली बात। जैसे पी ए करो प्लस पी बी कर दो तो ये दो बार आया, चाहिए एक बार भी नहीं, है ना। तो हम लोग बोले पी ए प्लस पी बी में भैया ये तो दो बार आया है, तो दो बार हटा दो, गायब कर दो। तो हम लोग इसका कैसे लिखते हैं भाई, आ, वही चीज लिखा है, देखो ना यार, क्या ही बोलूं बार बार, ठीक है ना। P A intersection B bar मतलब ए का होना बी का ना होना, बी का होना ए का ना होना। तो that is simply what P A plus P B minus two times of P A intersection B. बाकी आप देख लीजिएगा, आपके ऊपर है ना। अगर कोई कहता है कि भाई ई वन से लेकर ई एन तक, ये इंटरेस्टिंग है, देख लीजिएगा, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी है एंड एग्जॉस्टिव भी है। तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव मतलब सब अलग अलग होंगे, आप समझ रहे हो, सब अलग अलग होंगे। जैसे मान लीजिए कि ये ई वन हुआ, ये ई टू हुआ, ये ई थ्री हुआ, ऐसे करके ई फोर हुआ, ऐसे कर करके मान लीजिए ई एन तक जा रहा है। तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी है, मतलब कोई भी इंटरसेक्शन किसी का किसी के साथ नहीं है, और एग्जॉस्टिव भी है। तो अब आप यहां समझ सकते हैं ना कि देखो इन सब का यूनियन सैंपल स्पेस होगा क्योंकि एग्जॉस्टिव है, तो उसकी जो प्रोबेबिलिटी होगी, क्योंकि ये सैंपल स्पेस है और sample space is a sure event, तो इसलिए इसकी जो प्रोबेबिलिटी होगी दैट इज वन। और सिंस म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो कोई इंटरसेक्शन का पार्ट तो है ही नहीं, तो हम उसको कैसे लिख सकते हैं, इस पूरी चीज को P E one plus P E two till P E N का सम, वो किसके बराबर हो जाएगा वन। यानी इन सब की प्रोबेबिलिटीज का जो जोड़ होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, वन के बराबर हो जाएगा। मेरे ख्याल से बहुत बेसिक सी बात है, ये बात भी क्लियर हो गई है ना। एक इनइक्वालिटी है बच्चों, ध्यान से देख लीजिएगा, है ना, कुछ खास नहीं है बट देख लीजिएगा। जब हम पी ए इंटरसेक्शन बी की बात करते हैं मेरे भाई, जब हम पी ए इंटरसेक्शन बी की बात करते हैं, यानी ये हिस्सा जो इन दोनों के बीच में, डेफिनेटली हम इस हिस्से के बारे में एक बात कह सकते हैं कि ये पी ए से भी छोटा होगा, पीबी से भी छोटा होगा। ये जो हिस्सा है, पी ए तो बड़ा स्पेस है ना भाई, और पीबी भी बड़ा स्पेस है, तो ये जो पी ए इंटरसेक्शन बी का हिस्सा है वो पी ए से भी छोटा होगा और पीबी से भी छोटा होगा, राइट। और पी ए और पीबी की बात करें, मतलब हम सिर्फ इस पी ए की बात करें या सिर्फ पीबी की बात करें, ठीक है, ये दोनों के दोनों हिस्से जो होंगे वो पी ए यूनियन बी से छोटे होंगे, क्योंकि पी ए यूनियन बी तो ये पूरा हिस्सा हो जाएगा। तो जो पी ए यूनियन बी है वो पीबी से भी बड़ा होगा और पी ए से भी बड़ा होगा। इक्वालिटी भी पॉसिबल है, एक सेट दूसरे में घुस जाए तो इक्वालिटी भी पॉसिबल है ना, तो वो पी ए यूनियन बी से छोटा होगा और P A union B further किससे छोटा होगा, पी ए प्लस पीबी से। क्यों सर? क्योंकि पी ए यूनियन बी क्या होता था, पी ए यूनियन बी, अच्छा देखो पी ए प्लस पीबी करोगे तो ये हिस्सा दो बार आएगा ना यार, और पी ए यूनियन बी का मतलब क्या हुआ कि ये हिस्सा एक बार, तो यानी ऑफ कोर्स ये वाली चीज इससे क्या हो जाएगी, बड़ी। और आप ऐसे भी सोच सकते हैं ना कि पी ए यूनियन बी क्या होता है, P A plus PB minus P A intersection B. तो P A union B P A plus PB के बराबर तो नहीं है ना। बैलेंस कब होगा, जब पी ए इंटरसेक्शन बी घटाओगे, तो जब नहीं घटाओगे तो पी ए प्लस पीबी बड़ा होगा, किससे बड़ा होगा, पी ए यूनियन बी से। तो मुझे लगता है ये इनइक्वालिटी भी क्लियर हो गई होगी आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। देयर आर फ्यू क्वेश्चंस जो हम लोग करते हैं, ये सब JEE Mains 2023 के सवाल हैं गाइस। आप लोग भी पॉज कर करके करते जा सकते हैं। चलिए मैं स्टार्ट करता हूं। uh, पहला कह रहा है कि let N denotes the number, capital N है ना, capital N denotes the number that turns up when a fair die is roll. एक फेयर डाई को जब हम रोल करते हैं, if the probability that the system of equation has a unique solution. अब आप सोचो यूनिक सॉल्यूशन कब आता है, तो मैं तो सोच पा रहा हूं यूनिक सॉल्यूशन आता है जब डेल्टा क्या होता है, नॉन जीरो। देखो ये क्रैमर्स रूल है बच्चों, है ना, और क्रैमर्स रूल का सवाल इस बार भी आया है, ऐसा नहीं कि नहीं आया है ना, इसलिए ध्यान से देख लीजिए। तो हम इसका डेल्टा पहले तो निकालेंगे, two N two and this is three three N, और ये डेल्टा होना चाहिए भैया नॉन जीरो होना चाहिए ना। इससे पहले हम थोड़ा सा काम कर लेते हैं, इसको थोड़ा सा हम कर लेते हैं, सी टू को लिख देते हैं C two minus C one and C three को भी लिख देते हैं C three minus C one, थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा, बाकी तो क्या है। तो सी टू को भी लिख देते हैं C two minus C one और सी थ्री को भी लिख देते हैं C three minus C one. तो सी वन पे तो कोई फर्क पड़ा नहीं मेरे दोस्त, वन टू थ्री, इधर क्या हो गया जीरो, इधर हो गया एन माइनस टू और इधर हो गया three minus three that is zero, है ना। ये चीज हो जाएगी फिर से zero, C three minus C one करोगे टू माइनस टू जीरो और यहाँ आ जाएगा फिर से n minus three. Easy to evaluate, first row के अलॉन्ग एक्सपैंड कर रहे हैं तो ऑफकोर्स वन के साथ इन दोनों का प्रोडक्ट आने का मतलब हो गया कि n minus two into n minus three. Unique solution के लिए this should not be zero.
यानी n should not be equal to two and three। N two भी नहीं हो सकता है, एन थ्री भी नहीं हो सकता है ना, एन टू भी नहीं हो सकता है, एन थ्री भी नहीं हो सकता है। तो यूनिक सॉल्यूशन होने की प्रोबेबिलिटी क्या हुई? तो एन के छह ऑप्शंस थे, या तो one two three four five six total options है ना, क्योंकि एन क्या डिनोट कर रहा है, number that turns up when a fair die is rolled. तो जब क्या क्या नंबर्स आएंगे एक फेयर डाई को रोल करने के बाद, या तो वन आएगा, या टू आएगा, या थ्री, या फोर, या फाइव, या सिक्स। तो अलग अलग छह फेवरेबल केस, और उसमें बच्चों टू और थ्री नहीं आ सकता है, तो क्या क्या आ सकता है आप खुद बताओ। वन फोर फाइव सिक्स, चार केसेस है ना। तो four by six is the probability कि यूनिक सॉल्यूशन हो, है ना, प्रोबेबिलिटी। तो यूनिक सॉल्यूशन की प्रोबेबिलिटी हो गई के बाई सिक्स और मेरा आया फोर बाई सिक्स, मतलब के की वैल्यू हो जाएगी फोर। बोला then the sum of the value of k, मतलब के की वैल्यू और plus all possible values of n। तो क्या क्या पॉसिबल वैल्यूज थी वन की, वन था, टू नहीं था, थ्री नहीं था, तो क्या था, फोर था, फाइव था और सिक्स था, है ना। तो छह चार दस और पांच चार नौ और एक दस, और दस और दस मेरे ख्याल से क्या आ रहा है बीस। तो मुझे लग रहा है कि इसका जो करेक्ट आंसर आना चाहिए वो शायद बीस आना चाहिए ना, सी सी ऑप्शन, ठीक है ना, देख लीजिए आप लोग एक बार। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि let this be a sample space. Sample space का एक चिन्ह बना दिया है, है ना, और ए कोई एक इवेंट है मान लीजिए, है ना, सबसेट ऑफ सैंपल स्पेस है, मतलब इवेंट होगा ना। अच्छा लिख भी दिया be an event. Given below are two statements, दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। एस वन दिया हुआ है कि अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए जीरो है, मतलब जिस इवेंट की प्रोबेबिलिटी जीरो है, तो हम लोग बोले A must be null set phi, है ना। आ, तो option is <laughs> answer is yes, ऐसा ही तो होगा कि अगर ए में कुछ नहीं है, है ना, फाई है, नल सेट है, तो ऑफकोर्स उसकी प्रोबेबिलिटी जीरो होगी, और अगर प्रोबेबिलिटी जीरो है तो ऑफकोर्स वहां से ही बोल सकते हैं कि एम बाई एन जीरो है तो एम को जीरो होना ही पड़ेगा, है ना। तो यानी ये चीज सही है। आपको बोले पी ए वन है, मतलब ए जो इवेंट उसकी प्रोबेबिलिटी वन है, तो A must be the sample space, that is also true. तो मेरे ख्याल से दोनों ही ऑप्शंस ट्रू हैं। और देखो प्लस फोर यहां पे लाना कितना आसान है, पिछला वाला भी प्लस फोर बहुत आसान था, हालांकि वहां डेल्टा नॉन जीरो पता होना चाहिए, आ, उसके बाद तो बहुत आसान था, है ना, ये भी बहुत आसान था। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि अगर थोड़ा भी ढंग से अपन पढ़ लेंगे ना यार, तो आपके सेशन में हो सकता है इजी वाला ही सवाल आया हो ना, तो अपन क्यों मान के चले कठिन वाला ही आएगा उसमें। Let capital M be the maximum value of the product of two positive integers. दो पॉजिटिव इंटीजर का जो प्रोडक्ट है उसकी मैक्सिमम वैल्यू है capital M when their sum is 66। AMGM वाली बात कर दी इसने कि अगर सम 66 है, है ना, तो प्रोडक्ट मैक्सिमम अगर करना है, है ना, तो हम एएमजीएम लगाते हैं, अगर आपको याद हो कि x plus y upon two is greater than equal to root under x y. 66 रखोगे तो x y is less than equal to 33 का स्क्वायर, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू जो है ना कैपिटल एम, कैपिटल एम हो गया गाइस 33 का स्क्वायर।
है ना। तो capital M is the maximum value of the product of two positive integers, uh, when their sum is, तो ये कैपिटल एम की वैल्यू हो जाएगी, है ना। अब बोला let sample space S is x, x belongs to integer, है ना, such that this is greater than equal to 55, uh, five by nine into m, है ना। तो हम लोग चलिए इसको निकालते हैं, कैसे निकाल सकते हैं भाई, x into sixty six minus x. I hope ये वाला पार्ट क्लियर हो गया होगा। Five by nine into m मतलब थर्टी थ्री इंटू थर्टी थ्री, तो तीन तिया नौ, ग्यारह बार में, ग्यारह बार में इन सबको इधर ले आइए, तो x square minus sixty six x और ये एक सौ इक्कीस गुने पांच तो प्लस में आएगा छह सौ पांच, less than equal to zero, है ना। आ, अगर हम लोग इसकी बात करें तो मुझे लग रहा है कि ये, आ, फिफ्टी फाइव एक्स और इलेवन एक्स में शायद टूट जाएगा। आ, तो I think this is x minus fifty five into x minus eleven, एक बार चेक कर लो, ठीक ही लग रहा है, eleven into fifty five six zero five, ठीक है। तो ले एक्स की वैल्यू फिर कहां से कहां तक आ रही है मेरे भाई, ग्यारह से पचपन, ठीक है। एंड द इवेंट ए, देखो ये <laughs> अलग अलग डिफाइन कर रहा है बट कुछ है नहीं, अगर आप बेसिक तरीके से चलते आओ और सही सही फैक्टराइज वेक्टराइज कर रहे हो तो कुछ है तो नहीं है नहीं। ए है एक अब इवेंट और उसमें एलिमेंट्स एक्स हैं जो कि इस सैंपल स्पेस के पार्ट हैं and it is a multiple of three. तो ए में क्या क्या आया होगा, तो ग्यारह से पचपन है तो मुझे लग रहा है कि बारह, पंद्रह और इस तरीके से चौवन तक ये आया होगा। तो बोला देन पीए, तो हम लोग बोले पीए के लिए हम नीचे तो क्या लिखेंगे बताओ, total number of cases in sample space, मतलब ये ग्यारह से पचपन, तो मुझे लगता है कि इसमें कितने नंबर होंगे, पैंतालीस। अब इसमें देख लो, इसमें कितने, बारह और पंद्रह क्या चल रहा है, चौवन तक चल रहा है, तो ये अट्ठारह तक है, तीन अट्ठारह चौवन है ना, और चार से चल रहा है, तीन चौके बारह, तो तीन एकम तीन से अगर हम काउंट करते हैं ना, तीन छह नौ और बारह और ऐसे काउंट करते हैं चौवन तक तो अठारह, तो ये खत्म हो गया तीन तो पंद्रह आ गया। तो थोड़ा सा हमें केयरफुल रहना पड़ेगा, सॉरी वन बाई थ्री है ना, Bombay that is one by three. तो मेरे ख्याल से ठीक है, आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो, आसानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये सब दो हज़ार तेईस के सवाल हैं, है ना, अलग अलग शिफ्ट के हो सकते हैं, आ, मतलब हो सकते हैं, हो सकता है कोई दो एक ही शिफ्ट में आया हो।
Next question is let capital N be the sum of the numbers appeared when two fair dice are rolled. दो फेयर डाइस को रोल किया गया है और कैपिटल एन क्या डिनोट करता है? Sum of the numbers appeared. मतलब अभी जैसे हम एक कुछ एग्जांपल ले रहे थे तो दोनों के सम की बात हो रही है ना। And let the probability that this are in GP, तो सिंपल है, जीपी है तो उसका स्क्वायर कर लो यार, three n equal to n minus two into n plus two, b square equal to A C, है ना, इस पॉइंट को यूज कर लीजिए आप। तो this is n square minus four, तो n square minus three n minus four is zero. इससे एन की दो वैल्यूज मुझे लग रही हैं, एक तो फोर और एक माइनस वन। तो माइनस वन तो आ, नहीं आ सकता है, दो डाइस के फेसेस का सम है ना, दो डाइस के फेसेस का सम माइनस वन तो नहीं आ सकता है, फोर आ सकता है। तो वो कब कब हो सकता है? जब एक डाइस पे वन हो, एक पे थ्री हो, या फिर एक पे थ्री हो एक पे वन हो, या फिर एक पे टू हो और एक पे टू हो, इस तरीके से। आ, तो मेरे ख्याल से ये चीजें पॉसिबल हैं कैपिटल एन के लिए ना। तो let capital N be the sum of the numbers appeared when two fair dice are rolled and let the probability that these three are in GP be k by 48। तो हम कि जीपी में चाहते हैं मतलब एन को फोर होना चाहिए, तो हम लोग बोले उसकी प्रोबेबिलिटी। तो बताओ टोटल केसेस सैंपल स्पेस में आपने बचपन से पढ़ रखा है टेंथ से, छत्तीस होते हैं और इस छत्तीस में तीन केसेस फेवरेबल है, तो मुझे लग रहा है एक बटा बारह, बट वो बोल रहा है के बाई फोर्टी एट, तो चार से मल्टीप्लाई कर लो, तो फोर बाई फोर्टी एट, यानी कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस? बी बॉम्बे, है ना, बी बॉम्बे। अगले सवाल पे आ जाओ। अगला सवाल क्या कह रहा है कि S B W one W two W three so on और be the sample space associated to a random experiment. तो हम लोग कोई भी रैंडम एक्सपेरिमेंट है और उसमें ये इवेंट्स है ना, और P W N equal to this बोल रहा है। तो हम एक काम करते हैं ना कि इसमें जो डब्ल्यू एन है उसकी प्रोबेबिलिटी को हम मान लेते हैं, सपोज कर लो पी मान लेते हैं। तो इस वाले फॉर्मूले से पी डब्ल्यू टू क्या आएगा बच्चों? This is P W one upon two, है ना, एन इक्वल टू टू के लिए लगा सकते हैं, तो this is P by two. फिर कोई पूछे पी डब्ल्यू थ्री कितना आएगा सर, तो P W two upon two यानी पी बाई टू स्क्वायर, ऐसे चलता जाएगा भाई। ऑफ कोर्स अगर हम लोग बोले कि ये सैंपल स्पेस है तो ये एग्जॉस्टिव होगा, है ना, एग्जॉस्टिव होगा, तो इन सब का जो सम होना चाहिए, ये जो सम है ना P plus P by two plus P by two square P by two cube, ऐसे चलता जाएगा, है ना, टिल इंफिनिटी, क्योंकि इसमें हमें नहीं पता है कहां तक है, तो हम इंफिनिटी तक ही मान के चल रहे हैं ना। इसकी वैल्यू वन होनी चाहिए, इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए वन, क्योंकि इन्हीं में से कोई ना कोई आएगा, तो ये एग्जॉस्टिव है, तो इनकी जो प्रोबेबिलिटी का सम है that should be what one. अब यहां पे देख सकते हो एक जीपी है, तो पी फर्स्ट टर्म और नीचे आ जाएगा one minus half equal to one, यानी मुझे लग रहा है यार पी की तो वैल्यू आ रही है भाई one by two, one by two, तो यानी P W one is half, P W two is one by two square, P W three is one by two cube. This suggest simply कि पी डब्ल्यू एन किसके बराबर हो जाएगा, वन बाई टू की पावर एन, है ना। डब्ल्यू थ्री है तो टू क्यूब, डब्ल्यू टू है तो टू स्क्वायर, डब्ल्यू वन है तो टू की पावर वन, तो डब्ल्यू एन है तो टू की पावर एन, है ना। मेरे ख्याल से यहाँ तक क्लियर हो गई होगी चीज। तो यहाँ तक भी ऐसा कोई जटिल समस्या नहीं है, अगर आपको फंडामेंटल्स का आइडिया अच्छे से है तो ये काम आप कभी भी कभी भी कर सकते हैं ना, कभी भी कर सकते हैं। अब बोला है कि let A equal to two K plus three L, जहां के और एल नेचुरल नंबर्स हैं और बी है आपका एक डब्ल्यू एन वाला, then P B is equal to, अच्छा इसमें एक और खास बात बोली है कि एन जो है वो सेट ए का है, यानी कि डब्ल्यू वन होगा या नहीं होगा ये डिपेंड करेगा, है ना। जैसे अगर के और एल नेचुरल नंबर्स हैं तो सबसे छोटी वैल्यू ए में क्या आएगी बच्चों, फाइव। के और एल दोनों को जब वन वन रखोगे, है ना, इसको टू और वन रखोगे तो ये सेवन आएगा, टू और वन, और वन और टू रखोगे तो एट आएगा, और टू और टू रखोगे तो चार और छह, एक मिनट, हाँ चार और छह हो जाएगा ना दस, और थ्री और वन रखोगे तो नाइन भी आ जाएगा, और चार और एक रखोगे तो ग्यारह भी आ जाएगा। मुझे लग रहा है कि इसके आगे फिर सब आने लग जाएंगे, है ना, नहीं तो फिर तो मामला खराब हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से ए की वैल्यूज ये पॉसिबल है, यानी कि बी में जो इवेंट्स आएंगे बच्चों वो क्या आएंगे, W five, W seven, W eight and so on so forth. अब सबको जोड़ दो, या फिर हम ऐसा ज्यादा बेटर नहीं है कि हम वन में से घटा दें। किसको घटा दें बच्चों, एक तो डब्ल्यू वन को घटा दो, डब्ल्यू वन को घटा दो, डब्ल्यू वन कितना है हाफ, डब्ल्यू टू को घटा दो, डब्ल्यू थ्री को घटा दो, डब्ल्यू फोर को घटा दो, और एक और घटेगा भाई डब्ल्यू सिक्स। ये भी इंटरेस्टिंग है, डब्ल्यू सिक्स नहीं आएगा, है ना, आप चेक करके देख लो, डब्ल्यू सिक्स नहीं आ रहा है। तो मेरे ख्याल से अब इसकी वैल्यू जो भी आएगी वही हमारा आंसर होगा। तो मेरे ख्याल से वन माइनस, ये नीचे तो चौसठ हो जाएगा एलसीएम में तो, और यहाँ बत्तीस चार है ना, तो सोलह, आठ है तो आठ, चार और प्लस एक, बत्तीस आठ चालीस और सोलह चार बीस, बीस साठ इकसठ। तो मुझे लग रहा है कि थ्री अपॉन सिक्सटी फोर टाइप का आंसर आना चाहिए, दैट इज बॉम्बे। तो थोड़ा इंटरेस्टिंग बना दिया लास्ट में, है ना, कि इसमें क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं उसके हिसाब से, ठीक है। ओके गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि एक बैग है जिसमें छह बॉल्स हैं, डिफरेंट कलर्स के बॉल हैं, है ना, और दो बॉल्स ड्रॉ किए गए हैं सक्सेशन में एक के बाद एक, विथ रिप्लेसमेंट, है ना, <laughs> रिप्लेसमेंट के साथ। The probability that both the balls are of same colour is P, दोनों बॉल सेम कलर के हों तो इसकी प्रोबेबिलिटी पी है, तो इसको चलिए निकालते हैं।
आपके पास छह बॉल्स हैं, है ना, और देखो अलग अलग कलर्स के बॉल हैं, तो कोई हो सकता है रेड हो, ग्रीन हो, ऐसे अलग अलग डिफरेंट कलर्स हैं। तो जब पहली बार आप बॉल निकाल रहे हो तो कोई भी बॉल निकाल सकते हो आप तो पहली बार, है ना, क्योंकि सेम कलर के हमें चाहिए, तो पहली बार तो कोई भी कलर का बॉल हो सकता है, तो सिक्स बाई सिक्स, मतलब छह में से कोई भी ऑप्शन निकाल सकते हैं ना, छह में से कोई भी ऑप्शन निकाल सकते हैं पहली बार तो। लेकिन जब दूसरी बार जब आप निकालने जाइएगा तो फिर तो वही बॉल निकालिएगा ना जो पहली दफा आया हो, तो उसकी पॉसिबिलिटी सिर्फ वन है, है ना, उसके फेवरेबल केसेस वन ही है आउट ऑफ सिक्स। तो यानी कि जो पी है this should be one by six. अब हमारे पास दूसरा क्या कह रहा है कि next four balls are drawn in succession, next चार बॉल हम निकाल रहे हैं एक के बाद एक विथ रिप्लेसमेंट, है ना, with replacement, and the probability that exactly three balls are of same colour, उसकी प्रोबेबिलिटी बोलता है क्यू है, है ना, इस क्यू। तो मैंने क्या कहा कि देखो चारों बार तो अवेलेबल सैंपल स्पेस तो छह ही होगा क्योंकि रिप्लेस करते रहे हर बार। अब होगा क्या, सुनना ध्यान से, कोई एक कलर होगा जो तीन बार रिपीट हुआ होगा, तो छह डिफरेंट कलर है, तो छह में से पहले कोई एक कलर सेलेक्ट कर लो और वो तीन बार आया होगा। अब चार बार आप निकाल रहे तो उस चार में से किसी भी तीन टाइम्स आ सकता है, तो फोर सी थ्री, और एक टाइम अब बच गया। अब वहां पे क्या होगा कि कोई भी कलर आ सकता है एक्सेप्ट that colour जो जिसकी बात हो रही है ना, तो हमारे पास अब पांच ही कलर बचे हैं, तो that is five C one, तो सिक्स सी वन is six, तो ये गया, and this is four into five upon two hundred sixteen. और हम अगर पी बाई क्यू निकाल रहे हैं और इधर ट्वेंटी और इधर दो सौ सोलह गई है ना, तो छह को छत्तीस बार, चार नौ छत्तीस, चार पंजे बीस, है ना, तो मेरे ख्याल से नाइन इज टू फाइव आ रहा है, और यहां से इसका जो सम आएगा that is going to be fourteen, that is going to be fourteen. ठीक है भाई, आगे सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल क्या कहता है कि थ्री डाइस आर रोल्ड, तीन डाइस को हमने रोल किया, if the probability of getting different numbers on the three dice, मतलब तीनों पे अलग अलग नंबर्स हैं, is P by Q, P by Q. तो बहुत सिंपल ही है, जैसे पहला वाला डाइस पे हम लोग बोले कि छह में से कोई भी फेस आ जाए कोई दिक्कत नहीं है, है ना, पहले वाले डाइस पे तो कोई भी आ जाए, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो दूसरा डाइस होगा उसमें वो नहीं आए जो पहले पे आ चुका है, तो उसके लिए तो फाइव ही फेवरेबल केस होगा। और तीसरे वाले के लिए सैंपल स्पेस तो छह का ही होगा, तीसरे वाले के लिए ये दोनों में से कोई नहीं आना चाहिए, नहीं आना चाहिए, तो फोर। तो मेरे ख्याल से ये गया दो दूनी चार, दो तिया छह, पांच बटा नौ, तो nine minus five is going to be four. तो मेरे ख्याल से बहुत ही आसान सवाल था यार, है ना। अलग भी तरीके से किया जा सकता है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, है ना, कि तीन अलग अलग फेसेस ले लो छह में से और उसको तीन में बिखेर दो, है ना, तो वो भी किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं। बट ये मुझे सिंपलेस्ट अप्रोच लगा। Let capital N denote the sum of the numbers obtained when two dice are rolled, है ना। दो डाइस को जब रोल करते हैं तो जो उनके ऊपर जो सम बन रहा है उसी को हम कैपिटल एन कह रहे हैं। Is the probability that this is less than this, तो देखिए कैपिटल एन वन तो नहीं होगा <laughs> क्योंकि दोनों का सम वन नहीं होगा, तो कहाँ शुरू होगा, टू से। तो कैपिटल एन टू हो सकता है क्या, तो two square is less than two factorial, this is not true, यानी कैपिटल एन टू नहीं हो सकता है। थ्री हो सकता है क्या, तो थ्री पे देख सकते हो two cube that is eight और थ्री फैक्टोरियल दैट इज सिक्स, तो six is not greater than eight, तो थ्री भी नहीं हो सकता। चार पे देखिएगा सोलह और फोर फैक्टोरियल चौबीस, यस। और अब यहाँ पे सिर्फ टू का मल्टीप्लीकेशन होगा कुछ, है ना, <laughs> और इधर तो बड़े बड़े नंबर हो जाएंगे, जैसे अब नेक्स्ट लीजिएगा तो ये बत्तीस ही रहेगा, लेकिन इधर अब एक सौ बीस हो जाएगा, मतलब इधर अब पांच से मल्टीप्लाई होगा, इधर दो से, फिर इधर दो से, फिर इधर छह से, तो इधर तो ज्यादा बड़े नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है ना, यानी कि ये सब केसेस टू हो जाएंगे, यानी कि एन सिर्फ टू और थ्री नहीं हो सकता है, मतलब दोनों फेसेस में वन वन नहीं आना चाहिए और दोनों फेसेस पे थ्री में वन टू और टू वन नहीं आना चाहिए। तो टोटल छत्तीस में से अगर ये तीन केसेस नहीं आ सकते तो कितने आ सकते हैं, तैंतीस, सिंपल। और अगर ऐसा है और एम एन को प्राइम है तो तीन से काट दो ग्यारह और बारह, बारह तीन छत्तीस है ना। तो हम लोग कि एम की वैल्यू हो गई ग्यारह और एन की वैल्यू हो गई बारह। तो देखो कितना सिंपल सवाल पूछा है ना। तो मेरे ख्याल से दिस इज फोर्टी फोर माइनस थर्टी सिक्स, तो थोड़ा सा बस कॉन्फिडेंस रखो यार, है ना, सब बन जाएगा। अगले सवाल पे चलते हैं गाइस, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल मैट्रिक्स टाइप का लग रहा है यार, S S M A I J, और ए आई जे की वैल्यूज क्या बोल रहा है, जीरो वन टू, मतलब इसमें जो एलिमेंट्स हैं वो जीरो होंगे या फिर वन होंगे या फिर टू होंगे, है ना। यानी कि जो एम है वो कुछ इस तरह का है matrix, A one one, A one two, A two one, A two two, और ये जो चारों एलिमेंट्स हैं ये या तो जीरो होंगे या वन होंगे या टू होंगे, और टू बाई टू का ही क्यों है, क्योंकि आई जे वन से टू के बीच में वेरी कर रहा है। Be a sample space and A कोई एक सेट अगेन है जिसमें मैट्रिक्स एम का ही है, बिलोंग्स टू एस वाला, है ना, और M is invertible. I think this is event, इवेंट, है ना। तो इवेंट का तो कुछ <laughs> मतलब सेंस नहीं निकलेगा। Let S equal to M A I J, A I J belongs to 0 1 2 और आई जे 1 से 2 के बीच में, be a sample space and A is this M matrix जो भी है belongs to S, M is an be an event, है ना। ये सैंपल स्पेस है और ये इवेंट है। तो पी ए पूछ रहा है। इन्वर्टिबल का मतलब पता है कि आपको डिटर्मिनेंट ऑफ एम क्या होना चाहिए बच्चों, नॉन जीरो। बच्चों अगर हम इसके डिटर्मिनेंट एम की वैल्यू निकालेंगे तो मुझे लगता है कि this is going to be A one one A two two minus A one two A two one, ऐसा कुछ। ये नॉन जीरो होना चाहिए दोस्त, है ना। नॉन जीरो निकाल सकते हैं ना। बहुत सारे आ, ऐसे भी कर सकते हैं कि भाई हम जीरो वाला निकाल लें और उसको टोटल में सब्ट्रैक्ट कर लें। पहले तो टोटल देखो कितने बनेंगे, तो मुझे लगता है 81 बनेंगे टोटल। क्यों सर? क्योंकि इसके पास तीन पॉसिबिलिटीज हैं, इसके पास भी तीन है, इसके पास भी तीन है, इसके पास भी तीन है, तो टोटल 81 है। तो कोई चाहे तो हो सकता हो कि सर मैं जीरो निकाल के सब्ट्रैक्ट करूं, तो देख लेना अपने हिसाब से, है ना, हो सकता हो ज्यादा बेटर हो। आ, दूसरा हम लोग ऐसा भी कह सकते हैं कि इन दोनों के प्रोडक्ट की या इन दोनों के प्रोडक्ट की क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं। अगर दोनों जीरो जीरो हुए या जीरो वन या वन टू हुए तो प्रोडक्ट की एक पॉसिबिलिटी है भाई जीरो, है ना, एक पॉसिबिलिटी जीरो, दो नंबर के प्रोडक्ट की। जैसे ये तीन ऑप्शन हैं तो एक तो पॉसिबिलिटी है जीरो हो सकता है प्रोडक्ट, फिर एक पॉसिबिलिटी की वन भी हो सकता है। वन कब हो सकता है? जब दोनों वन हो, क्योंकि दोनों वन हो सकते हैं, है ना, दो से ज्यादा भी वन हो सकते हैं, ठीक है। या फिर हम लोग बोल सकते हैं क्या कि वन हो एक टू हो तो टू आ जाएगा, या एक टू हो एक वन हो, फिर फोर हो सकता है, और कोई केस नहीं हो सकता है ना। हम लोग कि दो एलिमेंट्स का प्रोडक्ट या तो जीरो हो सकता है। अब जीरो होने के तो बहुत सारे तरीके हैं कि भाई एक जीरो हो एक वन हो, एक जीरो हो एक टू हो, एक वन हो एक जीरो हो, एक जीरो जीरो हो, है ना, ऐसे करके हम लोग बोले पॉसिबिलिटीज हैं। वन की एक ही तरह से पॉसिबिलिटी कि दोनों को वन होना पड़ेगा तो ही प्रोडक्ट वन होगा। टू के लिए फिर से दो पॉसिबिलिटी है, वन टू टू वन, और फोर के लिए हम लोग बोल सकते हैं कि फिर से एक ही पॉसिबिलिटी है कि दोनों को क्या होना पड़ेगा बच्चों, टू एंड टू होना पड़ेगा ना, दोनों को क्या होना पड़ेगा, टू एंड टू। तो मैं क्या कह रहा हूं कि ये नॉन जीरो अगर होना है, अच्छा जीरो होना है तो फिर हमारे पास देखो क्या पॉसिबिलिटी बचेगी कि दोनों जीरो हो जाए या दोनों वन हो जाए या दोनों टू हो जाए या फिर दोनों फोर हो जाए, यही पॉसिबिलिटी बचेगी। आ, दोनों अगर जीरो की बात करें तो ये जीरो कितनी तरीके से हो सकता है। देखो मेरे को ऐसा लगता है कि ये जीरो होने का एक तरीका है कि जीरो ये वन, या फिर ये जीरो ये टू, या फिर जीरो जीरो, या फिर वन जीरो, या फिर टू जीरो। मतलब इसके जीरो होने की पांच केसेस हैं और इसके भी जीरो होने के फिर पांच ही केसेस होंगे। और इधर से इधर से कॉम्बिनेशन का टोटल निकालेंगे तो मुझे लग रहा है कि पांच इंटू पांच पच्चीस केसेस होने चाहिए।
पच्चीस केसेस होने चाहिए, है ना, क्योंकि ये दोनों तो अलग अलग है ना, कि ये अलग तरीके से जीरो हो सकता है, ये अलग तरीके से जीरो हो सकता है। आ, तो टोटल मेरे ख्याल से पच्चीस केसेस होने चाहिए, राइट। फिर कोई पूछे वन कैसे हो सकता है, दोनों वन हो जाए, तो दोनों वन होने का एक ही केस है कि सब सबके सब वन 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 हो जाए, है ना। फिर टू होने का, तो टू होने का इसके दो रास्ते हैं, वन टू टू वन, और इसके भी दो रास्ते हैं तो चार, और प्लस प्लस आ, दोनों चार हो जाए तो टू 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 टू, यानी कि हम लोग बोले एक केस और, तो पच्चीस चार उनतीस तीस इकतीस, तो टोटल थर्टी वन केसेज जिसमें डिटर्मिनेंट जीरो मिल रहा है, यानी टोटल अगर इक्यासी है तो पचास केसेस ऐसे होंगे जिसमें डिटर्मिनेंट नॉन जीरो मिल रहा होगा। तो I think the answer should be fifty upon eighty one. क्या हो जाएगा बच्चों, फिफ्टी अपॉन एट्टी वन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल भी थोड़ा लंबा चौड़ा लग रहा है, है ना, इसके बाद कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। ठीक है, अगला सवाल भी थोड़ा लंबा चौड़ा लग रहा है। ये कह रहे हैं कि let the probability of getting head, है ना, for a biased coin be one by four, यानी कि हेड आने की प्रोबेबिलिटी एक बायस्ड कॉइन की है वन बाई फोर, तो भाई टेल्स आने की प्रोबेबिलिटी हो गई three by four. It is tossed until a head appears, मतलब इसको तब तक हम टॉस करते हैं जब तक हेड ना आ जाए। Let n be the number of tosses required, n जो है नंबर ऑफ टॉसेस है। If the probability that this equation has no real roots, no real roots मतलब डिस्क्रिमिनेंट शुड बी नेगेटिव। डिस्क्रिमिनेंट क्या हो जाएगा, twenty five n square minus four into sixty four less than zero, यानी n square is less than two fifty six by twenty five, so n should be less than सोलह बटा पांच, which is approximately three point two. तो n की value, n is the number of tosses required, तो n तो मेरे ख्याल से 3.2 से छोटा होना चाहिए, तो n तो इंटीजर होगा, तो n क्या हो सकता है, एक, दो या फिर तीन। तो एक ही टॉस में हेड आ जाए तो इस बात के चांसेस कितने हैं बच्चों, वन बाई फोर प्लस दो टॉस में हेड आए अनटिल हेड अपीयर्स, तो पहली बार हेड नहीं आया होगा यानी कि टेल आया होगा और दूसरी बार में हेड आया होगा। फिर तीन टॉसेज में हेड आ रहा है ना, तो यानी कि पहली बार टेल आया फिर दूसरी बार टेल आया, तो मतलब nine by sixteen into one by four. तो देखो बेटा वन बाई फोर तो कॉमन है और one plus three by four plus nine by sixteen, तो मेरे को क्या लग रहा है कि one by four is the LCM और नीचे सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस ट्वेल्व और प्लस नाइन, तो this is I think thirty seven by sixty four, एक बार चेक करो, सोलह नौ पच्चीस दो सत्ताईस दस सैंतीस। तो हमें निकालना है Q माइनस P, यानी कि सिक्सटी फोर माइनस थर्टी सेवन। अगर ये सब कैलकुलेशन वाइज अगर सही है तो ये इसका आंसर होगा, है ना। ठीक है, आ, देख लीजिएगा। Next we are moving to conditional probability. Conditional probability में कुछ कंडीशन दिया रहता है ना। आ, जैसे सपोज कर लो आ, हमने एक एक्सपेरिमेंट ले लिया, throwing a pair of dice. हमने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें हम लोग क्या बोल रहे हैं कि throwing a pair of dice, हमने पेयर ऑफ डाइस को लुढ़काया है ना। अब इसमें दो इवेंट डिफाइन करें, एक तो है getting sum of two faces nine और मोर, नौ या नौ से ज्यादा है ना, नाइन और मोर है ना। ई टू एक इवेंट डिफाइन किया है गेटिंग डबलेट। तो बच्चों आपको पता है कि इसमें टोटल छत्तीस केसेस होते हैं एक्सपेरिमेंट में, है ना। और अगर मेरे को कोई कहता है, अगर मेरे को कोई कहता है कि भाई दो इवेंट हमने डिफाइन कर लिए, समझना, ये हो गया ई वन और ये हो गया ई टू, और ये पूरा सैंपल स्पेस है, है ना। आ, या ई वन ई टू की जगह ए और बी लिख लेते हैं ना, <laughs> ए और बी में ज्यादा कंफर्टेबल हो गए, है ना। आपको बोले कि सर नाइन और मोर, तो नौ या नौ से ज्यादा मतलब एक हो सकता है तीन छह, ए में होगा छह तीन, चार छह, छह चार, पांच छह, छह पांच, ठीक है। दो और एलिमेंट्स वैसे तो देखो नाइन में नौ के लिए तो तीन छह और छह तीन ही होगा, और दस के लिए छह चार, दो, जैसे ये एक फाइव फाइव भी होगा तो फाइव फाइव इधर नहीं लिखेंगे क्योंकि जब डबल एट होगा तो बच्चों आप समझिएगा उसमें एक फाइव फाइव भी आएगा और इसमें एक सिक्स सिक्स भी आएगा, उसमें एक फाइव फाइव भी आएगा और उसमें एक सिक्स सिक्स भी आएगा। तो ये कॉमन में क्यों लिख दिया सर? क्योंकि देखो फाइव फाइव भी नौ से ज्यादा है और डबलेट है, और छह छह भी नौ से ज्यादा है और डबलेट है। तो मेरे ख्याल से इस तरह से कुछ आपका अरेंजमेंट रहा होगा, है ना। जैसे ए में ये सब है, बी में भी ये सब है, और ये जो पार्ट है उसमें ए भी हो रहा है और बी भी हो रहा है, है ना। उसके अलावा कोई छूटना तो नहीं चाहिए। <laughs> पांच चार चार पांच वाला छूट गया लगता है ना, ये भी आएगा, ठीक है। अब मेरे ख्याल से ठीक है ना, पांच चार और चार पांच वाला भी आएगा, ठीक है। अब मेरे ख्याल से क्लियर। अब जैसे इस तरह के इवेंट्स, इस तरह के नोटेशंस यूज होते हैं, जैसे ऐसा लिख देगा पी ए बाई बी, ऐसे इस तरह से भी लिखते हैं, बहुत बार ऐसे भी लिख देते हैं, है ना, या फिर सीधा सीधा ऐसा भी लिखा जाता है, बिल्कुल ऐसा वर्टिकल लाइन है ना। ये थोड़ा सा हमने स्लैंट लिया है ना, ऐसा वाला। एक और नोटेशन होता है पी ए और ऐसा रहता है, ऐसा। ये सिंबल क्या कहता है इन सबसे कि मुझे अपने में मत मिलाओ, है ना। तो इसको जरा ध्यान से देख लीजिएगा, ये क्या, इसको हम लोग गाइस कहते हैं ऑब्ट्यूज स्लैश। अब बोलोगे सर ऑब्ट्यूज स्लैश, स्लैश में भी है, हाँ, अगर दिक्कत आए ऑब्ट्यूज स्लैश पहचानने में तो यहाँ एक एक्स एक्सिस बनाकर ये एंगल नाप लीजिएगा। तो आप समझ रहे हैं, इसको कहते हैं हम लोग गाइस ऑब्ट्यूज स्लैश। नाप लिया एंगल तो दिख रहा है ना ऑब्ट्यूज आ रहा है ना। तो इसका मतलब इनके जैसा नहीं होता, इसका मतलब होता है P A intersection B bar, मतलब ए का वो हिस्सा जिसमें बी नहीं हो रहा, ए का वो हिस्सा जिसमें बी नहीं हो रहा है। तो ये अलग चीज है ना, ये कंडीशनल प्रोबेबिलिटी नहीं, ये सब कंडीशनल प्रोबेबिलिटी के सिंबल है। ये सारी चीजें क्या कहते हैं, probability of A if it is known B has occurred, या फिर ऐसा भी बोला जाता है कि probability of A in short given B. इन दोनों में से कोई भी आप इंग्लिश यूज कर सकते हैं ना, probability of A if it is known that B has occurred, या probability of A given B, probability of A given B, probability of A it if it is known that B has already occurred, या फिर हम लोग बोल रहे हैं probability of A given B, है ना। अब इसको थोड़ा समझिए अच्छे से।
बहुत लोग इसको क्या कर जाते हैं, मिस कर जाते हैं ना, इसलिए ध्यान सुनिएगा, कुछ भी रैंडम ख्याल मत लाइएगा, है ना। जैसे अगर मुझसे कभी कोई बोलेगा कि एक पेयर ऑफ डाइस को हमने रोल कर दिया, थ्रो कर दिया, है ना, एक पेयर ऑफ डाइस को हमने थ्रो कर दिया, और कोई बोले कि देखो भाई ये पक्का है कि जो सम ऑफ फेसेस है 9 या 9 से ज्यादा है, now tell me the probability a doublet has occurred. Pair of dice roll करा के मेरे को वही कहता है कि देखो भाई पक्का है कि sum of the faces is 9 और more, now tell me the probability कि डबलेट आया हुआ। इट इज गिवन कि सम ऑफ द फेसेस 9 या 9 से ज्यादा है, अब डबलेट की चांसेस बतलाओ। आपको बोले सर डबलेट के लिए 6/36, अरे मूर्ख इंसान ऐसा नहीं है, है ना, अब थोड़ा चेंज हो गया है कहानी में। कहानी में कह दिया है कि भाई ये पक्का हो चुका है कि जो रोल करने के बाद बना है वो 9 या 9 से ज्यादा है, तो सैंपल स्पेस 36 का नहीं रह गया, सैंपल स्पेस ये हो गया जिस इवेंट को कंफर्म किया गया है। यही बेस थ्योरम भी है, यही कंडीशनल प्रोबेबिलिटी भी है, सब कुछ यही है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। इसके बाद से प्रॉब्लम्स की प्रोफाइल चेंज होते रहेंगे, दाएँ बाएँ आगे पीछे होता रहेगा, लेकिन यही बेस थ्योरम भी है कुल मिला के, आप ये समझ लीजिए। इसमें इसने साफ साफ कह दिया कि भाई ए अकर हो चुका है, मतलब सम ऑफ द फेसेस 9 और मोर है, अब बताओ कि डबलेट आया हो, तो भाई ये सब चीजें तो आ ही नहीं सकती हैं आपकी, और आपको पता है कि 36 में से सारे केसेस नहीं आए, तो बहुत क्लियरली बोल दिया है कि अगर it is given that A has occurred, now tell me the probability of B, या फिर यूँ कह लें कि sum of the faces is 9 और more, what is the probability of B, यानी सैंपल स्पेस इवेंट ए ही हो गया। तो ये अगर हमसे कोई पूछता है कि भाई what is probability of A given B, मतलब अच्छा ये अलग हो गया, हाँ, probability of B given A हमें ये पूछा जा रहा है अभी, क्या हमें पता है कि सम ऑफ द फेसेस 9 या 9 से ज्यादा है, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि बी हैज अकर्ड। तो आप समझिएगा सैंपल स्पेस क्या हो गया भाई, सैंपल स्पेस हो गया जो गिवन है, है ना, हमेशा ध्यान रखिएगा, बस ये पकड़ लिया तो आगे का काम हो जाएगा। जैसे ही किसी इवेंट को कंफर्म कर देना कि भाई ये हुआ है, अब बताओ प्रोबेबिलिटी, तो जो हुआ है वही सैंपल स्पेस पकड़ के काम कर लो। तो हमने जो हुआ है, क्या हुआ था, ए हुआ था, तो एन ए लिख दिया। अब एन ए में वो हिस्सा निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि देखो हुआ तो यही है, अब पूरी चीज नहीं सोचेंगे, हुआ तो यही है, और इसमें वो हिस्सा जिसमें बी अकर किया हुआ, तो डबलेट तो अगर ये हुआ था तो डबलेट में ये सब तो आ ही नहीं सकता है। अगर 9 या 9 से ज्यादा ही आया था डाइस को रोल करने के बाद, पेयर ऑफ डाइस को रोल करने के बाद, तो डबलेट में तो सिर्फ दो ही चीज की पॉसिबिलिटी बचती है ना भाई। तो यानी ऊपर क्या आ जाएगा, एन ए इंटरसेक्शन बी, बस इतना पकड़ लिया खेल हो जाएगा।
तो probability of B upon A अगर हम देखें तो ऊपर नीचे सैंपल स्पेस से अगर डिवाइड करोगे तो this is basically probability of A intersection B upon probability of A. इसको सैंपल स्पेस से डिवाइड करेंगे तो प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यानी बहुत बेसिक सी चीज है कि जैसे ही बोलता है ना कि ये इवेंट हुआ है, अब इस इवेंट की प्रोबेबिलिटी बताओ, तो जो इवेंट कंफर्म किया है ना उसकी प्रोबेबिलिटी नीचे लिख दो और ऊपर किसकी प्रोबेबिलिटी लिख दो, वो हिस्सा जो ए का है, है ना, जिसमें बी अकर किया है, तो यानी कि probability of A intersection B. तो मेरे ख्याल से बस इतना ही बेसिक सा है। आ, ये मैंने आपको समझा ही दिया। आ, ये चीज आप देख सकते हो, जैसे कि आपने देखा ना कि पी बी अपॉन ए क्या था, अभी हमने निकाला पी ए इंटरसेक्शन बी और अपॉन क्या था पी ए, ठीक है। तो यानी अगर मुझसे कोई पूछता है कि what is P A intersection B guys, तो I can simply write this as P A into, है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो P B by A. P A of course non zero होना चाहिए, है ना। तो अगर कोई पूछता है पी ए इंटरसेक्शन बी, है ना, यही है multiplication, this is nothing but P A into P B by A. कोई बोले कि पी ए इंटरसेक्शन बी को ऐसे भी लिख सकते हैं क्या? डेफिनेटली लिख सकते हो। सोचो आप कि अगर मान लो कोई बोलता है पी ए बाई बी निकालो बॉस, तो अब गिवन बी हो गया, गिवन बी हो गया, तो गिवन बी हो गया मतलब जैसे अगर हम इस एग्जांपल को रेफर करें जो अभी हमने दिया था, गिवन बी मतलब कि हमने पेयर ऑफ डाइस लुढ़काया और ये बोल दिया कि भाई डबलेट ही आया है। Now what is the probability that the sum of the two faces is 9 और मोर? तो डबलेट ही आया है तो मतलब 6 ही केस में से कुछ ना कुछ आया होगा। अब इस बात की प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है कि sum of the faces is 9 और मोर, तो सिर्फ दो ही केसेस हैं, यानी two by six, one by three. तो यानी हम लोग बोलेंगे क्या इस केस में, इस केस में है ना, इस केस में कि ऊपर जैसे नीचे तो क्या हो जाएगा probability of B sample space, और ऊपर फिर से, ऊपर फिर से बी का वो हिस्सा जिसमें ए कर किया गया है, तो बी का वो हिस्सा जिसमें ए कर गया है तो वो तो पी ए इंटरसेक्शन बी है ना भाई। तो पी ए इंटरसेक्शन बी को आप यहां पे लिख सकते हैं फिर से क्या, P B into P A by B, है ना, P B is not equal to 0। ऐसे ही अगर आपको 3 के लिए भी लिखना है P A intersection B intersection C, तो this is how you can write. अगर आप ए से इसको खोलते हो तो P A multiplied by B की प्रोबेबिलिटी की गिवन ए हो चुका है और मल्टीप्लाइड बाई सी की probability given A and B दोनों हो चुके हैं, गिवन ए एंड बी दोनों हो चुके हैं। तो this is how you can use the multiplication theorem. अब एक होता है इंडिपेंडेंट इवेंट्स। जैसे दो इवेंट हैं ए और बी, उसको इंडिपेंडेंट कब कहते हैं, उसका एक डेफिनेशन है। ए और बी को इंडिपेंडेंट कहने के लिए हम लोग क्या कहते हैं, डेफिनेशन कहता है कि ए का अकरेंस और नॉन अकरेंस, मतलब ए अकर हुआ नहीं अकर हुआ, वो बी की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट ना करे। ए का अकरेंस और नॉन अकरेंस बी की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट ना करे। जैसे मैंने मान लो कि एक सिक्के को उछाला, अब सिक्के को मैंने 3 दफे उछाला और मैं चौथे दफे पूछूं कि समझना, मैंने एक सिक्के को चार दफे उछाला लगातार, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। अब मैंने बोला कि देखो दूसरे सिक्के जब दूसरी बार उछाला था ना तो हेड आया था। अब बताओ कि जब चौथी बार उछालूं तो हेड आया उसकी प्रोबेबिलिटी। तो भाई दूसरी बार हेड आया था तो चौथी बार हेड आएगा या टेल आएगा, अगर सिक्का फेयर है तो हम सिंपल सी बात बोल सकते हैं कि उस समय भी हाफ ही होगा ना प्रोबेबिलिटी। तो तो सेकंड पे हेड आया हो टेल आया हो मुझे क्या फर्क पड़ता है। यानी आप इस चीज को समझिएगा कि अगर किसी एक इवेंट का अकरेंस और नॉन अकरेंस दूसरे की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट ना करे तो इस तरह के इवेंट्स को हम लोग कहते हैं इंडिपेंडेंट इवेंट्स। अब यहां पे कुछ बच्चे क्या करते हैं ना, गलती करते हैं। जैसे अगर हमसे उससे पूछते हैं ना पी ए अपॉन बी, तो वो इंडिपेंडेंट को म्यूचुअली एक्सक्लूसिव की तरह ले लेते हैं। ये नहीं कीजिएगा बच्चों। जैसे हमने बोला कि भाई given B A has occurred, और हमने बोला कि A and B are independent events. तो अगर कोई पूछता, सुनना ध्यान से, ए और बी इंडिपेंडेंट है और कोई पूछता है कि what is P A upon B, ये सिंबल क्या कहता है? ये सिंबल यही कहता है ना कि given B what is the probability of A, यानी कि बी अकर हुआ है what is the probability of A. और इंडिपेंडेंट इवेंट का डेफिनेशन क्या कहता है भाई? बोलता है कि ए और बी में ऐसे रिश्ते हैं कि ए का अकरेंस और नॉन अकरेंस बी की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट नहीं करता और बी का अकरेंस और नॉन अकरेंस ए की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट नहीं करता। तो अब कोई बोल रहा है चिल्ला चिल्ला के कि देखो बेटा बी हुआ है, what is the probability of A, तो हम बोल रहे हैं कि बी का अकरेंस और नॉन अकरेंस ए की प्रोबेबिलिटी को जब इफेक्ट ही नहीं कर रहा है तो तुम चिल्ला चिल्ला के क्यों पूछ रहे हो कि बी अगर हो गया है तो ए की प्रोबेबिलिटी क्या है? तो हमने कि बी हो गया है या नहीं हुआ हो, ए की प्रोबेबिलिटी तो वही होगी जो पहले थी। तो बहुत सारे बच्चे इसको जीरो लिख देते हैं, that is totally wrong. This is simply PA, this is simply PA. अब कोई फिर से जानना चाहिए कि सर फिर से एक बार बताओ कि कैसे हुआ ये पीए। बिल्कुल सिंपल है, है ना। अगर कोई कहता है कि ए की प्रोबेबिलिटी बताओ गिवन बी हो चुका है और ए और बी इंडिपेंडेंट है सपोज कर लो, तो बी का होना ना होना ए की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट नहीं करता है। और कोई कहता है मेरे को कि बी हो चुका है, ए की प्रोबेबिलिटी बताओ, तो हम लोग बोले कि बी का होना ना होना अगर ए की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट ही नहीं करता है तो जो पहले ए की प्रोबेबिलिटी थी वो अभी भी रहेगी, है ना, क्योंकि बी का होना ना होना ए की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट नहीं कर रहा है। तो this is how it will be done, ठीक है ना। तो अगर ऐसा है तो इवेंट्स को हम इंडिपेंडेंट भी कह सकते हैं वाइस वर्सा, ठीक है ना। तो इसलिए इस तरीके से अभी जैसे हमने देखा बच्चों कि P A intersection B, this you have written as P A into P B by A. अभी अभी हम देखना मल्टीप्लिकेशन थ्योरम में, अगर अब कोई मुझे बोलता है कि if A and B are independent, if A and B are independent, तो मैं बोलूंगा सिंपली कि P A intersection B is P A into P B, P A into P B. अब बोलोगे ये क्यों सर? क्योंकि देखो ना, अगर ए और बी इंडिपेंडेंट है तो ए का होना ना होना बी की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट नहीं करता है, तो यहां पे तुम लिख तो इफेक्टिवली बी की प्रोबेबिलिटी ही रहे हो ना यार, और ए और बी इंडिपेंडेंट है तो दिस इज सिंपली पीबी। तो this will be the litmus paper test for two events to be independent. इस चीज का ध्यान रखेंगे।
कि अगर दो इवेंट को इंडिपेंडेंट चेक भी करना है तो आप इस फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं ना, आप इस फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है ना। आप देख लो कि अगर ए और बी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होता है तो P A intersection B zero हो जाएगा। पी ए इंटरसेक्शन, अगर सपोज कर लो कोई बोलता है कि सर कि क्या दो इवेंट्स म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और independent at the same time हो सकते हैं? आंसर इज नो, अगर वो पॉसिबल इवेंट है तो। अगर वो पॉसिबल इवेंट है मतलब उनकी प्रोबेबिलिटी जीरो से बड़ी है तो। जैसे अगर कोई बोलता है कि A and B are mutually exclusive, कोई बोलता है कि A and B are mutually exclusive, तो हम लोग बोले कि P A intersection B is zero. कोई बोला A and B are independent, है ना, तो हमने बोला कि भाई P A intersection B is P A into P B, है ना। तो अब कोई बोले कि सर दोनों है मान लीजिए, तो साला दोनों है तो of course P A into P B equal to zero होना पड़ेगा। और इसका क्या मतलब होगा, या तो पी ए जीरो या तो पी बी जीरो, मतलब कोई एक को इंपॉसिबल होना पड़ेगा तभी ऐसा चीज हो सकता है कि दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी हो और इंडिपेंडेंट भी हो। लेकिन अगर दो पॉसिबल इवेंट्स हैं तो ये इम्पॉसिबल है कि दोनों साथ साथ म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और इंडिपेंडेंट हो। समझ रहे हो बात को? हाँ, हो सकता है कि दोनों में से कुछ भी ना हो, वो एक अलग बात है कि ना तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है ना तो इंडिपेंडेंट है, है ना। ऐसा भी जरूरी नहीं है कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं होगा तो इंडिपेंडेंट ही होगा, ऐसा भी कुछ नहीं बोला है ना। लेकिन मैं बस ये कह रहा हूं कि दोनों साथ साथ म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और इंडिपेंडेंट नहीं होगा अगर पॉसिबल इवेंट्स है तो, है ना। तो मेरे ख्याल से ये बात क्लियर हो गई। आ, कुछ एग्जांपल्स है। Mutually exclusive events can not have a point in common, मतलब A intersection B phi, whereas independent events can have a point in common, है ना, वो तो ऑब्वियस ही बात है। एक डाई को रोल किया गया और हमने बोला क्या कि गेटिंग अ मल्टीपल ऑफ थ्री, तो दो एलिमेंट थ्री और six, getting an even face two four six, तो पी ए निकालोगे तो one by three, two by six, है ना, इसका निकालेगा तो हाफ। ए इंटरसेक्शन बी, दोनों का इंटरसेक्शन कॉमन, तो कॉमन में तो देखो ना सिक्स है तो, तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव तो नहीं है बट इंडिपेंडेंट है क्या, तो देखना P six is one by six, और पी सिक्स की अगर हम बात करें तो इन दोनों का प्रोडक्ट नहीं है क्या, देखो ना पी ए इंटरसेक्शन बी मतलब पी सिक्स और P six is one by six, तो P A intersection B, P A into P B है तो सही, तो यानी कि ये इवेंट इंडिपेंडेंट तो है बट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है। बहुत बार लोग कहते हैं कि सर वेन डायग्राम को देखकर हम म्यूचुअली एक्सक्लूसिव बता पाते हैं, बिल्कुल सही बात है, अगर दोनों में कोई इंटरसेक्शन नहीं है तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। तो क्या हम देखकर वेन डायग्राम <laughs> इंडिपेंडेंट भी बतला सकते हैं? अरे नहीं भाई, इंडिपेंडेंट बतलाने के लिए आपको ये कैलकुलेशंस करने पड़ जाएंगे, और नहीं तो फिर वो बेसिक डेफिनेशन बतला देखना पड़ेगा कि एक का अकरेंस और नॉन अकरेंस दूसरे की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट नहीं कर रहा है। तो आप सोचिए ना कि पी ए इंटू पी बी देख के बतला सकते हैं, एक गोला बना दिया मैंने, तो आप बता सकते हैं कि व्हाट इज दैट प्रोबेबिलिटी? नहीं बतला सकते, उसको निकालना ही पड़ेगा, उसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, सैंपल स्पेस में कितने हैं, उसके हिसाब से ही चलना पड़ेगा, है ना। तो इसलिए हम वेन डायग्राम से डायरेक्टली इंडिपेंडेंट की बात नहीं कर सकते हैं, लेकिन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव की बात कर सकते हैं ना। ये वही है जो मैंने अभी बतलाया था, है ना। अब एक है लॉ ऑफ टोटल प्रोबेबिलिटी।
आ, ठीक है, आप ऐसे सोच लीजिए कि एक इवेंट एक्सपेरिमेंट कर दिया है ना, एक एक्सपेरिमेंट कर दिया, उसका एक कोई सैंपल स्पेस आ गया, suppose S is the sample space है ना, और उसमें मान लीजिए कि एन इवेंट्स डिफाइन कर दिए, एक सैंपल स्पेस हो गया, ठीक है, एस कोई एक्सपेरिमेंट किया और उसका एक सैंपल स्पेस आ गया जिसको हमने नाम दे दिया एस। अब हमने उस एस इवेंट का हमने अलग-अलग, अ, इवेंट्स डिफाइन किया ना, उस एस जो भी सैंपल स्पेस है उसका अलग-अलग इवेंट्स डिफाइन किए, A one, A two, A three till A N तक डिफाइन कर दिया। और ये सारे के सारे ए वन से ए एन क्या है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी हैं और एग्जॉस्टिव भी हैं। तो यानी इन सब का यूनियन सैंपल स्पेस होगा। और ये आपस में कैसे हो जाएँगे बच्चों, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव मतलब इंटरसेक्शन नहीं है। अब हम लोग कोई बोलते हैं क्या कि अब हमने कोई एक्सपेरिमेंट किया, मतलब फिर से हमने कुछ एक इवेंट डिफाइन कर दिया एस। अब ये एस जो है या ई है, है ना, यहाँ पे अभी ई है, तो हमने मान लीजिए कि कोई ये पूरा एस है, सॉरी सैंपल स्पेस, और हमने बोला क्या कि let suppose S is sample space of an experiment and A one से A N are N mutually exclusive and exhaustive events define on this experiment. यहां तक क्लियर हो गया होगा बात, है ना। इस पे एग्जांपल करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। और एक ई है, एक और इवेंट है, ठीक है ना, और वो हम लोग बोल रहे हैं कि इन सबके साथ मान लीजिए हो रहा है, ए वन में भी कुछ पोर्शन हो रहा है उसका, ए टू में भी हो रहा है, ए थ्री में भी हो रहा है और ए एन में भी हो रहा है। जैसे सपोज कर लीजिए कि हमारे पास तीन अलग अलग बैग्स हैं और तीनों अलग अलग बैग्स में कुछ सिक्के हैं, जैसे कुछ एक रुपए का सिक्का है, कुछ पचास पैसे के हैं, दूसरे में भी कुछ एक रुपए का है, कुछ पचास पैसे के, तीसरे में भी कुछ एक रुपए का है, कुछ पचास पैसे के। मैंने क्या कहा कि मैंने एक बैग को रैंडमली सेलेक्ट किया और उसमें से एक सिक्का निकाला। What is the probability कि वो एक रुपए का सिक्का है, what is the probability कि वो एक रुपए का सिक्का है। तो आप देख रहे हैं ना कि वो जो प्रोबेबिलिटी होगी वो तीनों बैग में एसोसिएटेड होगी, तीनों बैग से एसोसिएटेड होगी। तो जो बैग सेलेक्ट करने की वाली चीज हो गई ना, वो A one, A two, A three हो गया कि ए वन का मतलब हो गया कि bag one is selected, A two का मतलब हो गया बैग टू is selected और ए थ्री का मतलब हो गया बैग थ्री सिलेक्टेड। और ये जो आपका ई है ये वही हो गया कि what is the probability कि रूपी क्वाइन या एक रुपए का सिक्का हमने निकाला होगा, समझ रहे हो। तो इस तरीके से अब इसकी टोटल प्रोबेबिलिटी अगर आपको निकालनी है पी, तो आप देखिए ना बच्चों ये पीई किसके बराबर होगा, पीई की वैल्यू क्या होगी देखना, पीई की वैल्यू एक तो ये वैल्यू यानी कि PE intersection A one plus ये वाली वैल्यू यानी कि PE intersection A two and just like this ये चलता जाएगा, और लास्ट में ये वाली वैल्यू यानी कि PE intersection A one A N. कोई बोले मान लीजिए सर किसी पर्टिकुलर इवेंट के साथ उसकी कोई प्रोबेबिलिटी एसोसिएटेड नहीं हुई तो वो पार्ट जीरो हो जाएगा ना, वो पार्ट जीरो हो जाएगा। अब इसको सोचिए ओपन करते हैं तो इसको कैसे ओपन कर सकते हैं, P A one into P E upon A one. कोई बोले सर इसको हम अगर ऐसे ओपन कर दें, P E into P E, P A one upon E, तो आप सोचो ना ये तो बहुत बाहियात बात हो गई ना, आप पी ई निकाल रहे हो, आप पी ई के टर्म में इवेलुएट कर रहे हो, तो ये तो करोगे नहीं, है ना। तो बेसिकली क्या होता है कि A one, A two, A three और ए एन पता होता है आपको, है ना, उसकी प्रोबेबिलिटी पता होती है। तो हम लोग बोल रहे हैं कि this is how, this is how it is open, P A one into P E upon A one, P A two into P E upon A two and P A N into P E upon A N. तो इस तरीके से हम इसको ओपन करके लिखते हैं और इसी को सिग्मा नोटेशन में इस तरीके से लिख दिया गया है, है ना। एक बार देख लीजिए आप। तो this is law of total probability. आ, बाकी एक इंपॉर्टेंट लॉजिक है, इसको अभी याद ही रख सकते हैं, इसको एक्सप्लेन करने का भी तो मेरे पास समय नहीं है, क्योंकि नहीं तो फिर ये बहुत लंबा लेक्चर हो जाएगा। आ, इसमें कभी भी ऐसा हो कि जैसे एन होल नंबर है उसको आपने मल्टीप्लाई कर दिया और मल्टीप्लाई करने के बाद जो यूनिट प्लेस है उस यूनिट प्लेस पे या तो वन आया हो या थ्री आया हो या सेवन आया हो या नाइन आया हो, इस बात की प्रोबेबिलिटी निकल के आती है टू बाई फाइव की पावर एन। ये सब हम लोग मेन क्लासेस में एक्सप्लेन करते हैं अच्छे से। आ, फिर भी मैं थोड़ा सा और इसको समझा देता हूँ आ, कि हम एन होल नंबर, जैसे मान लो तीन होल नंबर्स लिए बारह, पंद्रह और सोलह, इनको मल्टीप्लाई किया तो यूनिट प्लेस पे कोई ना कोई नंबर बनेगा। ऐसे ही हम लोग बोल सकते हैं कि एन होल नंबर्स लिया और उनको मल्टीप्लाई किया तो यूनिट प्लेस पे कुछ ना कुछ नंबर बनेगा, ऑफकोर्स जीरो से लेकर नाइन तक में ही बनेगा। तो अगर कोई पूछता है कि सर वन थ्री सेवन नाइन बना हो यूनिट प्लेस पे, तो उस बात की प्रोबेबिलिटी तो टू बाई फाइव की पावर एन। कोई बोले सर टू फोर सिक्स एट बना हो यूनिट प्लेस पे, तो उसकी प्रोबेबिलिटी आएगी बच्चों ये देख लो, तो ये याद रख लीजिए आप फोर की पावर एन माइनस टू की पावर एन अपॉन फाइव की पावर, सॉरी हाँ फाइव की पावर एन। अगर कोई बोले कि सर यूनिट प्लेस पे फाइव आया हो, इस बात की प्रोबेबिलिटी फाइव की पावर एन माइनस फोर की पावर एन अपॉन टेन की पावर एन। और अगर कोई बोले जीरो आया तो उसकी प्रोबेबिलिटी ये हो जाएगी। कैसे निकलता है तो ये बिल्कुल सिंपल तरीके से निकलता है कि अगर आपको वन थ्री सेवन नाइन में चाहिए तो हर एक का यूनिट प्लेस वन थ्री सेवन नाइन में एंड होना चाहिए, तो उससे निकल के आ जाता है। ऐसे ही टू फोर सिक्स एट का टोटल में से घटा के भी निकाल सकते हैं, डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, अलग अलग तरीके से किया जाता है। बट अभी तो फॉर द टाइमिंग आप इसको ध्यान में रख लीजिए, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जैसे अगर कोई बोलता है कि सपोज कर लीजिए कि हमारे पास एक बावन कार्ड्स का डेक है ना, मतलब हम लोग बोल रहे हैं क्या कि एक फिफ्टी टू प्लेइंग कार्ड्स का आपके पास सेट है, है ना, वेल शफल्ड पैक है, है ना, और उसमें से हमने एक पत्ता निकाला और हम चाहते हैं कि हुक्म का इक्का पांचवें ड्रॉ पे आए। जैसे हमने सपोज कर लो कि एक एक करके हम पत्ते निकाल रहे हैं और जो पत्ता निकाल रहे हैं उसको वापस से नहीं रख रहे, इस चीज का ध्यान रखिएगा ना। एक्सपेरिमेंट्स को समझना, किस तरीके से एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं उसको समझना, इवेंट कैसे हो रहा है, ये सब बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो हमारे पास एक 52 प्लेइंग कार्ड्स वाला वो है सीन है, है ना, और हमने एक पत्ता निकाला देखा ये हुक्म का इक्का है क्या? अब कोई बोले हुक्म का इक्का मतलब सर एस ऑफ स्पेड, है ना, वो जो हमने आ, काला पान बनाया था ना स्पेड, और एस मतलब ए, है ना। तो हम लोग बोले हुक्म का इक्का जो है वो पांचवें ड्रॉ पे है, तो जब हम पहली बार निकालेंगे तो हुक्म का इक्का नहीं आना चाहिए, दूसरी बार नहीं आना चाहिए, तीसरी बार नहीं आना चाहिए, चौथी बार नहीं आना चाहिए, पांचवी बार आ जाना चाहिए। तो कोई बोले इसकी प्रोबेबिलिटी बताओ सर, तो हम इसमें बिना सोच विचार के सीधा सीधा आंसर बोल सकते हैं वन बाई फिफ्टी टू। कोई बोले सर अगर मान लो दसवें ड्रॉ पे निकाले तो, तो भाई दसवें ड्रॉ पे भी निकालोगे तो वन बाई फिफ्टी टू ही आएगा, हुक्म का इक्का है ना, ध्यान रखना, एक पर्टिकुलर कार्ड की बात हो रही है। कोई बोले सर हम पच्चीसवें ड्रॉ पे निकालें तो भी वन बाई फिफ्टी टू आएगा। हाँ, अब अगर कोई बोलता है कि सर मैं तिरपनवें ड्रॉ पे निकालता हूं तो बावन ही कार्ड है भाई मेरे, तो तिरपनवें कार्ड तक तो बहुत दूर पहुंच जाओगे, है ना, तो बावन कार्ड में सब सलट जाएगा, है ना। तो मतलब हम मान के चल रहे हैं कि फिफ्टी टू से कम है। कोई बोले सर पहले पे भी, पहले पे ही निकाल लें, है ना, तो हम लोग बोले कि पहले पे ही निकाल लो, उस बात की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू है, वन बाई फिफ्टी टू है। क्यों सर? क्योंकि देखो पहली बार में ही निकालोगे आप तो वही कार्ड आना चाहिए, तो वो तो एक ही है ना, एस ऑफ स्पेड, एक पर्टिकुलर कार्ड होना चाहिए, है ना, एक पर्टिकुलर कार्ड, तो वन बाई फिफ्टी टू कि वही होना चाहिए, तो वन बाई फिफ्टी टू। को बोले सर दूसरे वाले पे निकालना चाहिए, तो देखो दूसरे वाले पे तो तब निकलेगा ना जब पहले वाले पे नहीं निकला हो, यानी पहले वाले पे सिर्फ इक्यावन चॉइसेस है निकालने के लिए, वो नहीं निकाल सकते। तो बोले दूसरे पे निकालना है, तो दूसरे पे भाई वन बाई फिफ्टी वन। अब बोले फिफ्टी वन कैसे लिख दिया है, फिफ्टी टू नहीं भाई, जो कार्ड निकाला है उसको वापस से हमने उसमें नहीं डाला है, तो ये कैंसिल आउट होकर फिर से कितना आ जाएगा वन बाई फिफ्टी टू। और उसको इन जनरल अगर आप एन के लिए काम कर रहे हो तो आप इस तरह से निकाल के देख सकते हो ना, इसकी वैल्यू अपने आप क्या आ जाएगी वन बाई फिफ्टी टू। ये किस चीज का हिसाब किताब लिख दिया गया है, एन माइनस वन ड्रॉज का, और ये एनथ ड्रॉ का। तो आप चेक कर सकते हो, ऐसे देख लो या फिर ऐसे देख लो सिंपल कि फर्स्ट पे निकाला तो वही कार्ड निकालना चाहिए तो वन बाई फिफ्टी टू। कोई बोले नहीं नहीं सेकंड पे निकालें तो ऐसे, कोई बोले थर्ड पे देख लेते हैं, तो देखो पहले पे इक्यावन में से कोई भी एक कार्ड आ जाएगा, वो कार्ड नहीं आएगा, वो पर्टिकुलर कार्ड नहीं आएगा एस ऑफ स्पेड। कोई बोले उसके अगले वाले पे, तो भाई यहां जो पत्ता निकाल दिया वो तो अब रहा नहीं, तो अब दूसरे वाले पे तो पचास बटा इक्यावन, और कोई बोले तीसरे वाले पे सर, तो तीसरे वाले पे एक बटा पचास, कि तीसरे ड्रॉ पे आपको वही कार्ड चाहिए। तो फिर से आप देख सकते हो कितना आएगा वन बाई फिफ्टी टू, है ना। इसको हम अलग अलग एग्जांपल्स में ट्रांसलेट कर सकते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास एक डोर है, दरवाजा, और हमारे पास एक चाबियों का गुच्छा है, समूह, है ना, और उस वाले दरवाजे की चाबी मान लो सौ सौ चाबियां उसमें, है ना, हंड्रेड कीज आर देयर उस चाबियों के गुच्छे में, और उस वाले डोर की एक ही चाबी है, उस वाले डोर की एक ही चाबी है। और हम क्या कर रहे हैं कि एक एक चाबी निकालकर हम डोर ओपन कर रहे हैं, मतलब करने की कोशिश कर रहे हैं, और अगर वो डोर नहीं ओपन होता है तो हम उस चाबी को गुच्छे में नहीं डाल के वापस डिस्कार्ड कर दे रहे हैं, थ्रो कर दे रहे हैं, है ना। ऑफ कोर्स अगर आपको दे दिया जाए कि भाई ये सौ चाबियां हैं और आपको ये दरवाजा खोलना है, है ना, तो आप क्या करोगे, एक एक चाबी निकालोगे, खोलने की कोशिश करोगे।
और जो नहीं लग रहा होगा, फिट नहीं हो रहा होगा, उसको हटा रहे होगे, सो that कि हमें बार बार उसी चाबी को ट्रायल ना करना पड़े, है ना। ये बहुत ऑब्वियस बात है, है ना। <laughs> तो मेरे ख्याल से ये चीज है। अब कोई बोले कि सर मान लीजिए कि आपके पास सौ चाबी का गुच्छा है, एक डोर है, एक दरवाजा है, और आप इस तरीके से ट्रायल कर रहे हो। मान लो कि हम चाहते हैं कि पचासवें ट्रायल पे दरवाजा खुल जाए, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी? तो हम लोग बोलेंगे वन बाई हंड्रेड। कोई बोले सर पहले ट्रायल पे ही खुल जाए तो भी वन बाई हंड्रेड, कोई बोले तीसरे पे खुल जाए तो भी वन बाई हंड्रेड। यही सेम चीज है, क्योंकि वो चाबी का, चाबी जो है एक पर्टिकुलर चाबी है। अब जैसे मान लो कि कोई बोले पहले पे ही खुल जाए, तो सौ चाबियाँ थी हमारे पास, हम सौ में से किसी को भी ट्राई कर सकते थे, लेकिन अगर पहले पे ही खुलना है तो वही चाबी को ट्राई करना पड़ेगा, तो दैट इज वन बाई हंड्रेड। कोई बोले दूसरे पे खुल जाए सर, तो फिर से देखो पहले वाले पे वो वाला चाबी नहीं आना चाहिए, तो 99 केसेस अपॉन हंड्रेड इंटू दूसरे पे सर, दूसरे पे वन बाई नाइनटी नाइन, वन बाई हंड्रेड नहीं, वन बाई नाइनटी नाइन, क्यों? क्योंकि जो चाबी हमने पहले में ट्राई की थी उसको थ्रो कर दिया है, तो चाबी के गुच्छे में समूह में 99 चाबियाँ बची हैं, तो वन बाई नाइन। तो इस तरह से कभी-कभी कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं जिसको आपको बहुत इजीली हैंडल कर सकते हैं, ठीक है ना। अब थ्री इवेंट्स की बात कर रहे हैं, defined on an experimental performance, देख लेते हैं इसको एक बार फटाफट से। आ, तीन इवेंट्स हैं, ये मैंने ऐसे पीएनसी में भी बतला दिया तो इसलिए मैं अब दोबारा इस पे बहुत ज्यादा नहीं कहूँगा, है ना। अगर कोई तीन इवेंट्स हैं और probability of A union B union C निकालना है मेरे भाई, तो P A plus P B plus P C minus P A intersection B, P B intersection C, P C intersection, ये तीनों माइनस होगा, है ना। और प्लस क्या आएगा बच्चों, P A intersection B intersection C. और इस हिस्से को भी आप देख सकते हो, है ना, कि ये पूरा का पूरा हिस्सा P A union B union C कहलाएगा, ये पूरा का पूरा हिस्सा, और वो होगा P A plus P B plus P C. तो ये हिस्सा दो बार आता है तो एक बार घटाना पड़ता है पी ए इंटरसेक्शन बी, ये वाला हिस्सा भी दो बार आता है तो एक बार घटाना, और ये वाला हिस्सा भी दो बार। और ये वाला हिस्सा क्या होता है कि जैसे आपने P A plus P B plus P C किया तो ये तीन बार आया, और पी ए इंटरसेक्शन बी घटाया तो एक बार घट गया, एक बार और घट गया, एक बार और घट गया, तो तीन बार आया तो तीन बार चला गया, तो एक बार इसको ऐड करना पड़ता है। इसलिए आप लास्ट में देखोगे, कहां गया रे, इसलिए आप लास्ट में देखोगे कि plus P A intersection B intersection C किया गया है। अगले में देखिए, अगले में देखिए, अगर कोई बोलता है एग्जैक्टली वन अपीयरिंग, एग्जैक्टली एक इवेंट अपीयर कर रहा है, तो एग्जैक्टली वन इवेंट अपीयरिंग का मतलब क्या होगा, एग्जैक्टली वन का मतलब हो गया ये वाला हिस्सा, या फिर ये वाला, और या फिर ये वाला। तो बच्चों जब आप P A plus P B plus P C करोगे तो ये वाला हिस्सा दो बार आया, तो इसको हमने दो बार हटा दिया, इसको भी दो बार हटा दिया, इसको भी दो बार हटा दिया। तो देखिए पहले लेके P A plus P B plus P C और minus two times P A intersection B, two times P B intersection C और two times P C intersection A, ये ब्रैकेट में है मेरे भाई, है ना, ये ब्रैकेट में।
अब सुनना, अब अगर हमने बोला, अगर हमने बोला कि देखो हमने पीए किया था, फिर पीबी और फिर पीसी, तो ये हिस्सा दो बार आया था, ये भी दो बार, ये भी दो बार, हटा दिया, तो ये सब साफ। इसका क्या हुआ, तो जब PA plus PB plus PC किया तो ये तीन बार आया। अब आपने इसको दो बार हटाया तो ये दो बार गया, ये दो बार गया और फिर से दो बार गया, मतलब ये वाला हिस्सा छह बार आउट हुआ और तीन बार आया था, हमें चाहिए नहीं, तो तीन बार आया था और छह बार गया, तो माइनस थ्री कर्जा चढ़ा हुआ है ना, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, थ्री टाइम्स क्या करना पड़ेगा, P A intersection B intersection C जोड़ना पड़ेगा, ताकि उसका जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो जीरो हो जाए, है ना। तो एग्जैक्टली वन निकलेगा। कोई बोले एग्जैक्टली टू अपीयरिंग, है ना, exactly two appearing, exactly two appearing मतलब कौन सा है, ये वाला हिस्सा सिर्फ, तो डायरेक्ट तो नहीं निकाल सकते हैं। फिर क्या किया हमने, P A intersection B, P A intersection C और पी बी इंटरसेक्शन सी, ये जोड़ा, उसमें ये वाला तीन बार आया है ना, एक बार, एक बार, एक बार, ये तीन बार आया, तो तीन बार हटा दो। तो एग्जैक्टली टू अकरिंग का मतलब हो गया P A intersection B, P B intersection C, P C intersection A और minus three times of P A intersection B intersection C. Clear है। अब चौथा बोलता है at least two occurring, at least two occurring, तो भाई अगर एटलीस्ट टू अकरिंग कोई कहता है तो ये तो होना ही चाहिए, तीनों भी हो सकता है। तो भाई जो ऊपर वाला था उसी में एक बार ये थ्री वाला जोड़ दो, जोड़ दो, तो minus three times P A intersection B में एक बार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, minus two times P A intersection B intersection C. तो इसमें भी कोई फॉर्मूला यूज करना है तो आप कर सकते हो। अच्छा, एबीसी अगर पेयर वाइज इंडिपेंडेंट इवेंट्स हैं तो ध्यान रखिएगा कि इसको इस तरह से भी फॉलो करना पड़ेगा, है ना। पेयर वाइज इंडिपेंडेंट है मतलब ए और बी इंडिपेंडेंट है, बी और सी है और सी और ए है, तो of course pair wise independent के लिए P A intersection B is P A into P B, P B intersection C is P B into P C and P C intersection is P C into P A, ठीक है ना। आ, यहाँ थोड़ा मिसिंग है, है ना, आ, इसीलिए मैं देख रहा था। If ABC are pair wise independent this implies they are independent, ऐसा नहीं है। तीन इवेंट के इंडिपेंडेंट होने के लिए ध्यान रखिएगा कि भाई उसको पेयर वाइज इंडिपेंडेंट भी होना पड़ेगा और उसको म्यूचुअली इंडिपेंडेंट भी होना पड़ेगा। मतलब अगर तीन इवेंट्स ए बी सी को अगर आपको चाहिए कि इंडिपेंडेंट है सर, तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि P A intersection B, P B intersection C, P C intersection A, ये सब P A into P B, P B into P C, P C into P A होना चाहिए। और साथ ही साथ P A intersection B intersection C is P A into P B into P C, तभी हम इंडिपेंडेंट बोल सकते हैं। बहुत बच्चों को ऐसा लगता है कि सर अगर पेयर वाइज इंडिपेंडेंट है तो इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, नहीं भाई, इस चीज का ध्यान रखना। वो प्रूव कर सकते हैं बट अभी मैं उसमें नहीं जा रहा हूं, लेकिन बस आप इस चीज का ध्यान रखिएगा कि अगर आपके पास तीन इवेंट के इंडिपेंडेंट होने की बात हो रही है तो सिर्फ पेयर वाइज इंडिपेंडेंट से काम नहीं चलेगा। या फिर बहुत सारे बच्चे ये भी समझदारी दिखा देते हैं कि सिर्फ इससे काम चल जाएगा, नहीं भाई, सिर्फ इससे काम भी नहीं चलेगा, ये भी चाहिए और ये भी कंडीशन चाहिए। तो कोई बोले कि सर एन इवेंट का इंडिपेंडेंट होने का फिर क्या कंडीशन बनेगा, तो अगर बच्चों मान लो एन इवेंट्स है ई वन से लेकर ई एन, और हम चाहते हैं कि ये इंडिपेंडेंट हो, तो कैसे कैसे कंडीशंस बनने चाहिए? पहले तो टू एट ए टाइम वाले बनने चाहिए कि E one E two independent हो, ई टू ई थ्री हो, ई वन ई थ्री हो, ये सारे, तो यानी एन सी टू, ये कंडीशंस बनेंगे ना टू एट ए टाइम वाले। फिर थ्री वाले भी बनेंगे, E one E two E three, E two E three E four, ऐसे जितने भी होंगे तो एन सी थ्री, और ऐसे चलते चलते फिर मैक्सिमम वाले बनेंगे एन सी एन। आपको याद है इसमें एन सी जीरो और एन सी वन ऐड करेंगे तो टू की पावर एन बन जाएगा। N C zero N C one add करेंगे और दोनों तरफ वो सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो एन सी जीरो इज वन और एन सी वन इज एन। तो इतने कंडीशंस पड़ेंगे। ये समझ में आया कि इतने कंडीशंस कैसे बन रहे हैं कि N C two plus N C three till N C N, ये सीधा सीधा कितना जाएगा टू की power n minus one minus n. यानी कि अगर एन इवेंट्स को इंडिपेंडेंट होने की बात होगी एन इवेंट्स के, तो कितने कंडीशंस चेक करने पड़ेंगे ये। हालांकि एन इवेंट्स के इंडिपेंडेंट होने की बात होती नहीं ज्यादा, हाँ, लेकिन ये पूछा जा सकता है कि सॉरी, हालांकि एन इवेंट्स के इंडिपेंडेंट होने की बात ज्यादा नहीं होती, लेकिन हाँ ये पूछा जा सकता है कि भाई कंडीशंस कितने बनेंगे, तो कंडीशंस बेटा इतने बनेंगे, इस चीज का अपन ध्यान रख लें, है ना। फिर भी कोई बात हो तो बताइएगा। Now we are moving to a question, फिर binomial probability distribution. Okay, next question is two dice are thrown independently, दो डाइसेस को थ्रो किया गया है और इंडिपेंडेंट थ्रो है। इंडिपेंडेंट uh, मतलब एक का अकरेंस और नॉन अकरेंस दूसरे की प्रोबेबिलिटी को अफेक्ट नहीं करेगा। Let A be the event that the number appeared on first die is less than the number appeared on second die. तो पहले पे कम है और दूसरे पे ज्यादा है, तो पहले पे कम है और दूसरे पे ज्यादा है, मतलब पहले पे जैसे मान लीजिए कि वन है तो दूसरे पे हो सकता है टू थ्री फोर फाइव सिक्स, पहले पे टू है तो दूसरे पे हो सकता है थ्री फोर फाइव सिक्स। नेक्स्ट पे मान लीजिए पहले पे तीन है तो इस पे आ सकता है फोर फाइव सिक्स, फिर पहले पे अगर फोर है तो इस पे आ सकता है फाइव सिक्स, और पहले पे अगर फाइव है तो दूसरे पे आ सकता है सिक्स। मेरे ख्याल से ये केसेस हैं, first die less than the second. ये हो गया ए के बारे में, है ना। बी के बारे में क्या कह रहे हैं, number appeared on the first die is even, तो पहले पे इवन हो तो टू फोर सिक्स, and on the second die is odd. अच्छा आ, तो बहुत ऑब्वियस है कि पहले पे तीन चॉइसेस हैं और दूसरे पे भी तीन चॉइसेस हैं, तो टोटल नाइन चॉइसेस होंगे ना। सी के बारे में क्या कह रहा है कि C be an event the number appeared on first is odd, तो मतलब उसमें भी तीन चॉइसेस हैं, पहले के लिए और दूसरे के लिए भी तीन, तो इसमें भी नाइन आ जाएंगे, है ना। और इसमें काउंट करोगे दो एक तीन तीन छह चार दस पांच पंद्रह, इसमें टोटल एलिमेंट्स पंद्रह आएंगे, ठीक है भाई। आ, बोला A and B are mutually exhaustive, exhaustive होगा है ना, A and B are exhaustive नहीं। आ, जैसे देखिए ना, बी में क्या कह रहा है कि फर्स्ट पे इवन हो, फर्स्ट पे क्या हो, इवन हो, और सेकंड पे ऑड हो। तो फर्स्ट पे इवन मतलब टू आ गया मान लीजिए, और सेकंड पे ऑड मतलब थ्री, तो देखो टू थ्री इसमें भी आ सकता है, इसमें भी आ सकता है, तो मेरे ख्याल से ए बी एग्जॉस्टिव वाला तो खेल खत्म हो गया। Number of favourable cases in A B C are पंद्रह छह छह, नहीं पंद्रह नौ नौ, तो ये भी नहीं है। B and C are independent, तो B and C are independent नहीं, B and C are mutually exclusive, क्योंकि अगर पहले पे इवन आया है और दूसरे पे ऑड आया है, और दूसरा केस की पहले पे ऑड आया है दूसरे पे इवन आया है, और ये दोनों पॉसिबल इवेंट्स हैं, तो हम लोग बोलें कि इंडिपेंडेंट भी तो नहीं हो सकते। तो आप देख सकते हो कि एक ही ऑप्शन बचा है, ठीक है। आ, फिर भी अगर हम इसको कैलकुलेट करना चाहें तो कर सकते हैं। Number of favourable cases in this, तो भाई A union B intersection C है, सोचो तो ये किसके बराबर होगा। अगर A union B intersection C निकाल रहे हो आप, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो ना कि A intersection C union B intersection C, समझ रहे हो। और बी और सी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, तो बी इंटरसेक्शन सी में तो कोई एलिमेंट आएगा ही नहीं, जीरो, ठीक है। तो यानी कि इसका आंसर सीधा सीधा क्या हो जाएगा, N A intersection C, A और सी का जो कॉमन होगा, ठीक है। तो सी में क्या हो रहा है, सी में पहला वाला क्या है ऑड और दूसरा वाला क्या है इवन। तो पहला वाला ऑड देखना वन थ्री फाइव, पहला वाला ऑड, और दूसरा वाला इवन, तो one two one four one six, तो तीन केसेस इसमें, थ्री फोर थ्री सिक्स, दो केसेस में पांच और फाइव सिक्स, एक छह, तो यानी हम लोग बोल सकते हैं टोटल केसेस कितने हो जाएंगे छह, देख लीजिएगा। फिर एक होता है आपका binomial probability distribution. Binomial probability distribution में आप ये देख लीजिएगा, है ना। बाकी हम लोग एक सिंपल सी बात कह रहे हैं कि कोई हम एक्सपेरिमेंट करते हैं और इस एक्सपेरिमेंट के मान लीजिए कि एन इंडिपेंडेंट ट्रायल्स हैं। एन इंडिपेंडेंट ट्रायल्स है मतलब जैसे मान लो हमने एक एक्सपेरिमेंट किया, मान लो कि हमने एक सिक्के को उछाला, दैट इज एन एक्सपेरिमेंट। उस सिक्के को पांच दफे उछाला तो उसका मतलब हो गया कि we have done five trials of that experiment, five trials of that experiment. जैसे हमने एक डाइस को थ्रो किया तो we have done an experiment, उसी को हमने पांच बार थ्रो किया अलग अलग, तो हम उसको बोल सकते हैं five trials have been done. तो ये जो ट्रायल्स हैं वो इंडिपेंडेंट ट्रायल्स हैं, मतलब एक दूसरे में जो भी है ना प्रोबेबिलिटी का कोई फर्क नहीं पड़ता। और हम लोग बोल रहे हैं क्या कि हर एक ट्रायल के सिर्फ दो ही आउटकम्स हैं, है ना, सक्सेस या फेलियर। जैसे अगर हमने इसको समझाने की कोशिश की आपको, आज जैसे मान लो एक सिक्के को हम पांच दफे उछाल रहे हैं तो five trials have been done and all of them are independent. उसके बारे में कुछ लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, है ना, कुछ खास नहीं है वैसे तो। जैसे मान लो कि मैंने एक इवेंट डिफाइन किया गेटिंग हेड, गेटिंग हेड को अगर मैंने सक्सेस कहा तो पांचों ट्रायल में दो ही चीज हुई है, या तो हेड आया है या नहीं आया है, यानी कि सक्सेस हुआ है या फेलियर, सक्सेस या फेलियर, सक्सेस या फेलियर। यानी हर एक आउटकम पे हम लोग बोल रहे हैं सिर्फ दो ही चीजें हो रही हैं, या तो सक्सेस या फेलियर। जैसे मान लीजिए कि हमने एक डाइस को लुढ़काया, चार दफे लुढ़काया और हमने बोला कि इवन फेस का आना, तो देखो बेटा हर बार क्या होगा, जैसे पहली बार थ्रो किया तो या तो टू फोर सिक्स आएगा या नहीं आएगा, तो मतलब टू फोर सिक्स आया सक्सेस और नहीं आया फेलियर। अगली बार भी यही होगा, सक्सेस या फेलियर, सक्सेस या फेलियर। तो इस सक्सेस या फेलियर का जो चांसेस है, प्रोबेबिलिटी है, वो चेंज नहीं हो रही है। मान लीजिए कि हर एक में इसकी प्रोबेबिलिटी है पी सक्सेस की और Q is the probability of failure, तो P plus Q is definitely one. क्यों? क्योंकि या तो सक्सेस हो रहा है या फेलियर, तो एग्जॉस्टिव है, तो P प्लस क्यू वन होगा। अगर इसमें कोई कहता है कि सर एग्जैक्टली आर सक्सेस आया हो, है ना, X is a random variable which denotes number of success. X is a random variable which denotes number of success, है ना। तो अगर मेरा भाई मेरे को कहता है कोई कि एग्जैक्टली आर सक्सेस, ये एक सिंबल है जो कि डिनोट करता है number of success, exactly R success हो, है ना। तो मैंने जो भी एक्सपेरिमेंट है उसके एन इंडिपेंडेंट ट्रायल्स किए, तो अगर हम एन इंडिपेंडेंट ट्रायल्स कर रहे हैं और हम बोलते हैं कि एग्जैक्टली आर सक्सेस हो, तो मतलब आर बार एस आना चाहिए और n minus R times failure आना चाहिए, सिंपल। सर ये एन माइनस आर ही क्यों आएगा? क्योंकि सिंपल है ना यार, टोटल एन ही ट्रायल्स कर रहे हो और हर एक ट्रायल पे या तो सक्सेस आ रहा है या फेलियर आ रहा है। तो हमें कोई बोलता है एग्जैक्टली आर सक्सेस चाहिए, तो हम लोग बोले आर टाइम सक्सेस आने चाहिए, एन माइनस आर फेलियर आने चाहिए, और ये किसी भी ऑर्डर में आ सकते हैं। कोई बोले सर तीन सक्सेस पहले आ जाए, फिर पांच फेलियर आ जाए, फिर इस तरीके से कुछ कुछ होता जाए, तो यस दैट इज पॉसिबल। यानी हम लोग क्या बोल सकते हैं कि समझिएगा इसके अरेंजमेंट्स होंगे। तो अगर आप इसके अरेंजमेंट कीजिएगा तो कितनी तरीके से अरेंजमेंट कीजिएगा, तो टोटल एन चीजें हैं तो एन फैक्टोरियल, और ऑफ कोर्स आपको इसका अरेंजमेंट आता होगा, है ना, ये आइडेंटिकल है तो आर फैक्टोरियल से डिवाइड, और ये भी आइडेंटिकल है तो एन माइनस आर फैक्टोरियल से डिवाइड।
मतलब this is basically what NCR. को बोले एनसीआर तो सिलेक्शन होता है, अरे यार निकालो तो अरेंजमेंट। तो हमने क्या कि जो आर सक्सेस और एन माइनस आर के फेलियर्स हैं इनको अरेंज करने का तरीका होगा एनसीआर। दूसरी बात, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी इस पर्टिकुलर ऑर्डर की, तो देखो पी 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 कितनी बार आएगा, आर टाइम्स, तो पी की पावर आर, और क्यू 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 कितनी बार आएगा, एन माइनस आर टाइम्स, क्योंकि इंडिपेंडेंट है तो डायरेक्ट आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और इतने ऑर्डर पॉसिबल है और हर एक ऑर्डर में आर सक्सेस है और एन माइनस आर फेलियर है, तो टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी आएगी, एनसीआर पी की पावर आर क्यू की power N minus R. This is the total probability जो यहां लिखा हुआ है, एनसीआर पी की पावर आर इंटू कितना आएगा, Q raise to the power N minus R. देख लीजिएगा, देखिए बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन पे हम कुछ सवाल करने वाले हैं, सॉरी बाइनोमियल, अ, प्रोबेबिलिटी पे कुछ सवाल करने वाले हैं। करिए शुरू। आ, इसमें कहते हैं कि एक अनबायस्ड डाई है और <laughs> इस बार डाई पे minus two minus one zero one two three mark है, इस थ्रोन होगा शायद, है ना, थ्रोन फाइव टाइम्स, इसको पांच दफे थ्रो किया गया है ना, five trials have been done. Probability that the product of the outcomes is positive. तो देखो प्रोडक्ट ऑफ द आउटकम्स अगर पॉजिटिव रखना है, है ना, मतलब जैसे पहली दफा कुछ आया होगा, मान लीजिए ए वन आया, दूसरी दफा ए टू और इस तरीके से ए फाइव, ये ना हर बार आउटकम आया। तो पहली चीज तो आपको ये समझनी पड़ेगी कि जीरो किसी पे नहीं आया हो, क्योंकि जीरो आते ही पॉजिटिव नहीं होगा, है ना। एक केस हो सकता है कि सारे पॉजिटिव आउटकम्स आए, तो हम सबसे पहले देखते हैं कि पॉजिटिव आउटकम्स आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, वन टू थ्री, तो थ्री बाई सिक्स यानी हाफ, ठीक है। और नेगेटिव आने के चांसेस क्या है, उसको क्यू बोल देते हैं, हाफ, सॉरी टू बाई सिक्स मतलब वन बाई थ्री। जीरो नहीं आना चाहिए किसी पे भी। तो मैंने क्या बोला कि सब पे मान लो पॉजिटिव आए, तो एक केस ये हो गया, तो हाफ की पावर फाइव सब पे पॉजिटिव आए, या फिर दो पे नेगेटिव आए और तीन पे पॉजिटिव आए, लेकिन दो पे पॉजिटिव और तीन पे नेगेटिव, दो पे नेगेटिव और तीन पे पॉजिटिव अगर देखें तो पॉसिबल ऐसा हो सकता है ना कि इन दोनों पे नेगेटिव आए बाकी तीनों पे पॉजिटिव, या फिर कहीं भी जैसे A three A four A five है ना, दो पे नेगेटिव इन तीनों पे पॉजिटिव, फिर से प्रोडक्ट पॉजिटिव हो जाएगा। कोई बोले इन दोनों पे नेगेटिव आया इन तीनों पे पॉजिटिव, कोई बोले इस पे और इस पे नेगेटिव आया और इन तीनों पे पॉजिटिव। तो आप सोच सकते हो ना कि इस पांच में से कोई भी दो प्लेस उठा लो और वहां नेगेटिव प्लांट कर दो, है ना, नेगेटिव आउटकम प्लांट कर दो, तो नेगेटिव आने का चांस कितना हो गया, one by three into one by three, है ना। और पॉजिटिव आने के चांसेस बचे हुए तीन पे, तो वन बाई टू का क्यूब। या फिर क्या हो सकता है, चार पे नेगेटिव आए, एक पे पॉजिटिव आए, तो पांच में से कोई भी चार प्लेसेस उठा लो और वहां नेगेटिव आना चाहिए। तो वन बाई थ्री की बार फोर इंटू वन बाई टू, और तो कोई केस ही नहीं है पॉजिटिव आउटकम का, प्रोडक्ट पॉजिटिव हो और तो कोई केस ही नहीं है। तो ये हमारा अल्टीमेटली प्रोबेबिलिटी आएगा। अब इसको निकालना है तो निकाल भी सकते हैं ना, ऐसा कोई दिक्कत तो है नहीं। One by thirty two plus five C two मतलब मेरे ख्याल से तो टेन, और ये आठ और नौ बहत्तर, फाइव और तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी। नंबर्स तो काफी बड़े बड़े आ रहे हैं भाई, चलो देखते हैं। आ, तीन तिया नौ तिया सत्तासी, तीन इक्यासी, इक्यासी दूनी कर लेते हैं बाद में सेटल। अब हम अगर इसका एलसीएम निकालें भाई तो मुझे लग रहा है कि सोलह गुने इक्यासी होना चाहिए, कुछ गड़बड़ तो नहीं होगी ना। थ्रू थ्रोन फाइव टाइम्स, मेरे ख्याल से तो ठीक ही है। This is thirty two into eighty one I think LCM. तो ऊपर बनेगा एट्टी वन प्लस, और यहां पे क्या बना था भाई नाइन इंटू, अरे यार नाइन इंटू एट था ना, है ना। तो अब देख लो इसमें से ऊपर दस भी है, तो नौ नौ इक्यासी, तो ऊपर आएगा टेन इंटू नाइन इंटू और आठ चौके बत्तीस, और इधर फाइव इंटू इक्यासी हो गया सोलह। तो मुझे लग रहा है अस्सी, तीन सौ साठ और प्लस इक्यासी, तो मेरे ख्याल से एक और आठ आठ सोलह, छह बाईस के दो, पांच सौ इक्कीस टाइप का है क्या ऊपर, हाँ ठीक है। और इसको अगर मल्टीप्लाई करोगे तो दो हासिल तीन, आठ दूनी सोलह के छह, दो चौबीस एक पच्चीस, दो सौ छप्पन तीन, टू फाइव नाइन टू, यस आ गया finally five twenty one upon two five nine two, है ना, शायद यही आएगा इसका आंसर। अगला सवाल देख लो। अगले सवाल में क्या कह रहा है, अगले सवाल में क्या कह रहा है, अगले सवाल में कह रहा है कि pair of dice is thrown five times, एक पेयर ऑफ डाइस को हमने पांच दफे उछाल दिया।
For each throw a total of five is considered a success, मतलब दोनों में अगर फाइव आया है तो उसको सक्सेस कहते हैं। तो पहले तो हम इस uh, की पी वैल्यू निकाल लेते हैं ना। फाइव uh, आने का क्या क्या चांस है, है ना, one four four one two three three two, और कोई आ, मेरे ख्याल से यही होगा। तो ये शायद चार बटा छत्तीस है तो एक बटा नौ, और नहीं आने का हो गया एट बाई नाइन। अब क्या कह रहा है कि if the probability of at least four success, तो एटलीस्ट फोर सक्सेस मतलब कि या तो चार सक्सेस हो या पांच सक्सेस हो। तो चार सक्सेस की प्रोबेबिलिटी और प्लस पांच सक्सेस की प्रोबेबिलिटी को ऐड कर लीजिए। एक्स मैंने बतला ही दिया कि random variable which denotes the number of success और प्लस दिस। तो चार सक्सेस की प्रोबेबिलिटी पे बात करते हैं। तो भाई पांच बार थ्रो किया है और चार सक्सेस, तो अभी ये बताया था ना एनसीआर, तो फाइव सी फोर, और चार बार सक्सेस मतलब वन बाई नाइन की पावर फोर इंटू एट बाई नाइन, एक बार फेलियर, और प्लस फाइव सी फाइव और पांचों बार सक्सेस, तो वन बाई नाइन की पावर फाइव, यानी कि नीचे आ जाएगा नाइन की पावर फाइव एलसीएम में तो, और ये पांच अठे चालीस और एक इकतालीस है, और ये तीन में निकालेंगे तो कुछ गड़बड़ है। हाँ, तो ये थ्री की पावर टेन है, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो थ्री की पावर इलेवन और वन टू थ्री हो जाएगा ना, एक थ्री से मल्टीप्लाई डिवाइड। तो मुझे लग रहा है के की वैल्यू पूछ रहे हैं, तो the answer should be one twenty three. अगले सवाल भाई, अभी कह रहे हैं कि let a die be rolled n times, एक डाइस को हमने एन बार रोल किया है, let the probability of getting odd number seven times. तो एक डाई को अगर हमने एन टाइम्स रोल किया है तो हम ऑड की प्रोबेबिलिटी क्या मानते हैं? ऑड की प्रोबेबिलिटी हाफ और इवन की प्रोबेबिलिटी भी हाफ। तो हम लोग बोले कि एन में से सात बार सक्सेस चाहिए तो एन सी सेवन, और कितना आएगा, हाफ की पावर सेवन है ना, सेवन टाइम्स सक्सेस चाहिए, और n minus seven times failure चाहिए, यानी कि n minus seven times odd, क्योंकि एन टाइम्स तो इसने रोल कर ही दिया है। बोला let the probability of getting odd number seven times be equal to, this is equal to the probability of getting odd numbers nine times. तो ऑड नंबर नाइन टाइम्स होता है एन सी नाइन, हाफ की पावर नाइन और हाफ की पावर एन माइनस नाइन, बचे हुए पे इवन, ये चीज आ रही है। तो यानी यहां से मुझे लग रहा है भाई N C seven equal to N C nine आ रहा है। अब बोलोगे क्यों सर? क्योंकि देखो ना ये हाफ की पावर एन होगा और ये भी हाफ की पावर एन होगा, ये गया। N C x equal to N C y, तो या तो एक्स इक्वल टू वाई जो कि पॉसिबल नहीं है, या फिर x plus y equal to n, मतलब एन की वैल्यू यहाँ सिक्सटीन आ गई। मतलब जो ट्रायल्स हुए हैं ना बेटा, ये सोलह बार ट्रायल्स किया है इसने, अब आगे क्या बोलते हैं कि if the probability of getting even numbers twice, मतलब 16 में दो बार इवन नंबर आना, तो मेरे ख्याल से क्या होगा, 16 सी टू दो बार, और इवन का भी हाफ ही है ना, तो हाफ का स्क्वायर और इंटू हाफ की पावर 14, ठीक है। तो यानी 16 सी टू हो गया मेरे ख्याल से 16 गुने पंद्रह बटा दो और इंटू वन बाई टू की पावर 16, जबकि हमारा ऊपर 2 की पावर 15 चाहिए नीचे है ना, तो 8 टाइम्स, और एक और 2 काट दो तो 2 की पावर 15, अब 15 चौके 60, तो के की वैल्यू हो जाएगी इक्वल टू 60 आई थिंक, है ना। देख लो अब ये आ गया बेस थ्योरम। बेस थ्योरम वही है, ठीक है, बेस थ्योरम वही है जो अभी थोड़ी देर पहले सिखाने की कोशिश कर रहे थे कि भाई सपोज कर लीजिए कि एक, अ, एक्सपेरिमेंट हुआ और इस एक्सपेरिमेंट में तीन इवेंट से दिखा देता हूं। मान लो कि बी वन, बी टू और बी थ्री, तीन mutually exclusive and exhaustive set of events है गाइस, ऐसे। और एक इवेंट है ई, है ना, एक इवेंट ई है, अ, इसने B one, B two, B three नहीं लिया है, A one, A two, A three लिया है, तो मैं उसी के हिसाब से बदला देता हूं। तो हमने बोला कि एक है ए वन, एक है ए टू और एक है ए थ्री। आप ऐसे ही एन तक ले सकते हैं ना। तो ये जो ए, आ, ए थ्री, तो हमने ये जो तीन इवेंट्स है ना, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव है ना। और फिर कोई बोलता है एक इवेंट ई है जो भी मैं टोटल प्रोबेबिलिटी में सिखा रहा था, इस पर भी सवाल आ जाएगा। आ, इसको ई ही लिखा है होपफुली, है ना, तो ई है। तो जैसे टोटल प्रोबेबिलिटी, तो इस ई की प्रोबेबिलिटी को निकालना सिखाया था आपको कि P E is going to be P E intersection A one plus P E intersection A two और plus P E intersection A three, ये था। और इसको निकालना आपको समझ में आया था ही कि हम लोग इसको कैसे निकालते हैं, P A one into P E by A one, मतलब ए वन की probability multiplied by given A one E के होने के चांसेस है ना, तो ये वाला पार्ट निकल गया आपका। फिर ऐसे ही बोल देगा P A two E upon A two ऐसे करके, और फिर P A three into P E upon A three, है ना, इस तरीके से। तो मेरे ख्याल से आप इस, अ, पी ई को देख लीजिए, बिल्कुल कायदे से यही चीज आई है, है ना। अब इसमें क्या होता है, ये तो टोटल प्रोबेबिलिटी हो गया। अब ये बोलता है ना बेस थ्योरम, बेस थ्योरम क्या बोलेगा कि ये इवेंट हो चुका है, तो फिर से वही कंडीशनल प्रोबेबिलिटी आ गया कि this event has been confirm. अब बताओ कि ए वन हुआ हो, ठीक उल्टा पूछेगा, मतलब बोलेगा क्या कि भाई ई हो चुका है, अब ए वन की प्रोबेबिलिटी बतलाओ।
तो बाय डेफिनेशन और कॉमन सेंस मैंने बताया था कि नीचे आ जाएगा कौन सा, पीई, कि जैसे ही इस इवेंट को कंफर्म करेगा ना वही सैंपल स्पेस हो गया, और ऊपर क्या आएगा, P A one intersection E. तो भाई पीई निकालने का तरीका सीख लिया आपने, और P A one intersection E, तो हम तो ऐसे ही देखें ना कि नीचे ये सब है, और अगर अब ए वन के चांसेस पूछते हैं तो ए वन वाला प्रोबेबिलिटी ऊपर चढ़ जाएगा, सिंपल। तो इसी तरीके से बेस थ्योरम अप्लाई होगा ना, कि जैसे ही बोलेगा बेस थ्योरम हमेशा एक इवेंट कंफर्म करेगा, वो नीचे आएगा, उसकी प्रोबेबिलिटी नीचे आएगी, और उस प्रोबेबिलिटी में जो भी अब पूछा है वो ऊपर डाल दीजिए, है ना, जिसकी प्रोबेबिलिटी। तो इस तरीके से होता है ना, ये पढ़ सकते हो पढ़ने के लिए, बाकी सवाल को करके देखिए। आ, इसमें कह रहा है कि 25% of the population are smoker. Smoker has 27 times more chances to develop a lung cancer than a non-smoker. Uh, a person is diagnosed with lung cancer. देखो अब यहां भी कंफर्म कर दिया कि एक पर्सन को डायग्नोज किया और उसको लंग कैंसर था, है ना, लंग कैंसर था, तो यही हो गया आपका कंफर्म इवेंट। देखो मेरे साथ रहोगे तो समझ में आ जाएगा, नहीं तो अपना दिमाग लगा रहोगे तो कुछ नहीं आने वाला है ना। अब person is diagnosed with lung cancer and the probability that this person is smoker is k by ten. तो इसको मैं भूल जाता हूं कि प्रोबेबिलिटी फलाना ढिमकाना है ना। आपको बोले पर्सन is smoker, probability sir वहां दिया हो पच्चीस परसेंट, वन बाई फोर, नहीं भाई वो ऐसे नहीं चलता है। इसमें इसने ये इवेंट कंफर्म किया कि person is diagnosed with lung cancer, तो हम लोग बोले यही हुआ सैंपल स्पेस। तो देखो लंग कैंसर दोनों तरह के लोगों को हो रहा है, जो स्मोक कर रहा है और जो नहीं कर रहा है। तो हम लोग बोले कि अब उस पर्सन की बात करते हैं जो स्मोकर है, तो वो कितना है, 25%। मतलब अगर हम किसी पर्सन को सेलेक्ट करते हैं रैंडमली, वो स्मोकर हो, उस बात के चांसेस है one by four. And in that case, in that case अब अगर कोई मुझसे पूछता है कि व्हाट इज द चांस कि he will be getting lung cancer, तो 27 टाइम्स मोर चांस है देन द अदर। तो अगर हमने बोला कि नॉन स्मोकर का लंग कैंसर होने की प्रोबेबिलिटी, नॉन स्मोकर का लंग कैंसर होने की प्रोबेबिलिटी, ठीक है, अगर पी है तो स्मोकर के लंग कैंसर होने की प्रोबेबिलिटी इज 27 टाइम्स। और दो ही तरह के लोग हैं दुनिया में, या तो स्मोकर या नॉन स्मोकर, तो यानी कि एग्जॉस्टिव होगा तो 27 P plus P is 1, तो P की वैल्यू आ गई दोस्त 1/28। यानी हमने अभी जो सोचा, क्या सोचा कि भाई वो स्मोकर था बंदा तो 1/4 उसकी प्रोबेबिलिटी, और गिवन दैट कि वो स्मोकर है, आप समझ रहे हो कि वो अगर सैंपल मतलब अगर आप ऐसे दिखाओगे ना तो ये ऐसे दिखेगा, ये स्मोकर का हो गया है ना 1/4, और ये नॉन स्मोकर का हो गया 3/4, और इसमें एक इवेंट डिफाइन किया गया है लंग कैंसर।
तो भाई लंग कैंसर स्मोकर को भी हो सकता है, नॉन स्मोकर को भी हो सकता है। तो हम नीचे क्या लिख रहे हैं, इस लंग कैंसर की प्रोबेबिलिटी को, क्योंकि यही कंफर्म किया person is diagnosed with lung cancer, इसी की प्रोबेबिलिटी को हम नीचे लिख रहे हैं। तो इसकी प्रोबेबिलिटी इसके साथ भी है और इसके साथ भी है, टोटल प्रोबेबिलिटी नीचे लिखनी पड़ेगी, है ना, टोटल प्रोबेबिलिटी थ्योरम वाली। तो हमने बोला कि भाई हम इस पार्ट को निकालते हैं, तो हम पी ई इंटरसेक्शन एस निकाल रहे हैं, समझिए। तो पी इंटरसेक्शन एस क्या होगा, P S into P E upon S. मतलब क्या हुआ सर कि पर्सन इज स्मोकर, तो one by four, given that he is smoker, उसको लंग कैंसर, तो उसकी प्रोबेबिलिटी अब हमने निकाल ली है ना, उसकी लंग कैंसर होने की प्रोबेबिलिटी है ट्वेंटी सेवन पी और पी की वैल्यू है वन बाई ट्वेंटी एट, प्लस ये वाला पोर्शन निकाल रहे हैं भाई, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो गई थ्री बाई फोर, क्योंकि पचहत्तर परसेंट नॉन स्मोकर है और उस केस में लंग कैंसर होने की प्रोबेबिलिटी वन बाई ट्वेंटी एट। अब बोला ये तो गिवन है, अब बोला कि अगर ऐसा है तो probability that this person is smoker, तो स्मोकर वाला तो पार्ट यही है ना, तो ये चीज ऊपर आ जाएगी, तो यानी ये गया ट्वेंटी एट गया और ऐसे, यानी दिस इज ट्वेंटी सेवन अपॉन थर्टी, यानी nine by ten, nine by ten. तो अगर गिवन है कि वो बंदा स्मोकर, उसको लंग कैंसर है, तो नाइंटी परसेंट चांसेस हैं कि वो बंदा स्मोकर ही है। सुनना ध्यान से, हमने क्या बोला कि भाई ये सारी कहानी होने से पहले पच्चीस परसेंट लोग स्मोकर थे और सेवेंटी फाइव परसेंट लोग थे नॉन स्मोकर। और जैसे ही किसी ने कहा कि भाई हमने एक पर्सन को सेलेक्ट किया रैंडमली और उसको लंग कैंसर डायग्नोज हुआ, अब बताओ कि इसकी प्रोबेबिलिटी कि वो स्मोकर ही रहा हो तो उसकी प्रोबेबिलिटी नाइंटी परसेंट है और नॉन स्मोकर की प्रोबेबिलिटी क्या है टेन परसेंट। देख लीजिएगा, जीवन आपका है ना। आगे बढ़ते हैं। अब इसमें क्या है ना कि अगले सवाल में, इसके बाद एक और, हाँ दो और, इसके बाद अगला सवाल क्या कहता है कि अब bag contains six balls, two balls are drawn from it at random. दो बॉल को हमने रैंडमली निकाल लिया है ना, और उसमें छह बॉल्स हैं और दो ball and found to be both black, the probability that bag contains at least five black balls. तो हमने बोला कि चलो ये सब कहानी नहीं हुई हो और सिर्फ हमें बताया गया कि भाई एक बैग के छह बॉल्स हैं। सुनना, ये सब आगे की कहानियां हैं जो कंफर्म हुई हैं कि दो बॉल निकाला, दोनों के दोनों ब्लैक मिले, आ, क्या मिले, हाँ दोनों के दोनों ब्लैक मिले, ये आगे की कहानी है। इससे पहले एक सीन था, उस सीन को पहले पकड़ते हैं। वो फ्रेम में क्या कहता है कि भाई छह बॉल्स हैं। अब सिर्फ अगर मुझसे कोई बोले कि छह बॉल्स हैं, अब तुम बताओ सिर्फ छह बॉल्स हैं। अब तुम मेरे को बतलाओ, है ना, अब तुम मेरे को बतलाओ, क्या बतलाओ कि भाई ब्लैक ब्लैक बॉल्स के नंबर के बारे में। तो हम लोग बोले कि हो सकता है भाई कि कोई भी ब्लैक बॉल नहीं, कोई अभी उचक जाए कि अरे सर दो तो है ही ना कम से कम। अरे भाई ये तो आगे जब एक्सपेरिमेंट हुआ उसके बाद की बात है ना, उसके पहले की बात, जब कोई एक्सपेरिमेंट नहीं हुआ तो सिर्फ छह बॉल्स हैं। तो हो सकता है कि भाई जीरो ब्लैक बॉल हो, फिर हो सकता हो कि एक ब्लैक बॉल हो, हालांकि उससे आंसर पे असर नहीं आएगा, बट फिर भी मैं आपको बेसिक से ही समझाऊंगा। थ्री ब्लैक बॉल हो, फोर हो, और ये क्लास इलस्ट्रेशन में भी हम लोग लेते हैं ना, और या फिर सिक्स हो। तो जब मुझे कुछ भी नहीं पता था और सिर्फ इतना पता था कि एक बैग में छह बॉल्स हैं और मुझे ब्लैक कलर के हिसाब से बोलने के लिए बोला गया, तो मैं क्या बोल सकता हूं कि कोई ब्लैक बॉल नहीं होगा, हो सकता हो या फिर एक होगा, या फिर दो, या तीन, या चार, या पांच, या छह। अब कोई बोले कि सर इनकी प्रोबेबिलिटी आपके हिसाब से क्या सोचोगे, तो मैं तो क्या सोचूंगा भाई कि मेरे लिए तो सारे बराबर ही होंगे ना, क्योंकि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, हम किसी को प्रीफर नहीं कर सकते कि यही होगा यही नहीं होगा। कोई बोले सर दो ब्लैक बॉल, अरे वो बात की बात है ना। तो हम लोग बोल सकते हैं क्या कि हर एक ब्लैक बॉल होने की प्रोबेबिलिटी अगर हम बात करें जीरो या वन या टू या सिक्स, तो हम लोग बोल सकते हैं every has everyone has same probability, तो वन बाई सेवन हर एक का। अब एक इवेंट हुआ है ना, उस पर बात करते हैं। अब इवेंट क्या हुआ भाई कि दो बॉल्स निकाले गए साइमल्टेनियसली और दोनों ब्लैक मिले, तो भाई वो इसके और इसके साथ तो नहीं हो सकता। तो हम लोग बोले वन बाई सेवन की there is no black ball और इवेंट होने की प्रोबेबिलिटी जीरो। अब हम इसकी प्रोबेबिलिटी लिख रहे हैं नीचे क्योंकि यही इवेंट कंफर्म किया गया है कि फाउंड टू बी ब्लैक, ये इवेंट है ना, बेस थ्योरम हमेशा एक इवेंट कंफर्म करेगा, उसको नीचे लिखना होता है। Plus one by seven there is one black ball, तो भी ये इवेंट नहीं हो सकता, तो जीरो प्रोबेबिलिटी। गिवन that कि एक ही ब्लैक बॉल हो, दो बॉल निकालें और दोनों ब्लैक हो, तो हो ही नहीं सकता है ना। अब देखें वन बाई सेवन, अब इस हिस्से में आ रहे हैं तो उसमें दो ब्लैक बॉल ही है बस। तो बेटा हम नीचे तो हम छह में से कोई भी दो बॉल निकाल सकते थे, यस सर, और ऊपर तो वही दोनों ब्लैक बॉल को निकालना पड़ेगा। क्यों सर? क्योंकि दोनों के दोनों ब्लैक आए थे, तो two C two plus one by seven. अब हम कौन से हिस्से में आ गए कि तीन ब्लैक बॉल हो मान लो बैग में, तो हम लोगों ने कि नीचे कितना हो गया सिक्स सी टू, और ऊपर दोनों ब्लैक ही निकलने हैं तो थ्री सी टू। फिर अगला one by seven four C two upon six C two, समझ गए होंगे आप। और फिर one by seven five C two upon six C two, और लास्ट कि छह के छह बॉल ब्लैक थे और दो ब्लैक निकले तो six C two upon six C two, one probability. अब बोला कि भाई ये हुआ है, अब बताओ कि कम से कम पांच ब्लैक बॉल हो, तो कम से कम पांच ब्लैक बॉल किसमें मिले हैं? इसी में तो मिले हैं ना, यही दोनों केस, क्योंकि इसमें तो चार है, इसमें तीन है, इसमें दो है, इसमें एक है, इसमें जीरो जीरो है ना, एक और जीरो। तो हम ले एटलीस्ट पांच का, तो यानी कि ये ऊपर आएगा one by seven into five C two और plus one by seven into six C two upon six C two. ये सब समझाने में टाइम लगा, नहीं तो दो सेकंड में ये सब लिख सकते हैं। अब ये देखो इसका कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा ना, ये जीरो है तो ये तो खत्म ही है, है ना, अब इनका कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। तो बहुत बार डायरेक्टली लोग ये लिख लेते हैं, उससे भी आंसर आ जाता है, जो कि यस बहुत ऑब्वियस है। अभी देखो दस और पंद्रह पच्चीस, और नीचे ये दस और पंद्रह पच्चीस और पच्चीस और छह इकतीस, इकतीस तीन चौंतीस और एक पैंतीस, तो पचास पच्चीस पांच सत्ते पैंतीस, तो फाइव बाई सेवन इसका आंसर होगा। ठीक है, बाकी मैंने पूरे बेसिक्स आपको समझाने की कोशिश की है। ठीक है, अगला सवाल, एक बोल्ट फैक्ट्री है जिसमें तीन मशीन है ए बी सी, और मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी इनकी है बीस परसेंट, तीस परसेंट और पचास परसेंट। मतलब कोई आ, बोल्ट ए पे बना होगा इस बात के चांसेस टू बाई टेन, बी पे बना हो इस बात के चांसेस थ्री बाई टेन और सी पे बना हो five by ten of the total bolts. Of their output three four two percent are respectively defective bolts. मतलब अगर ए पे बना हुआ बोल्ट है तो थ्री परसेंट चांस है कि वो डिफेक्टिव होगा, बी पे बना हुआ बोल्ट है तो चार परसेंट चांस है कि वो डिफेक्टिव होगा, और सी वाला बड़ा अच्छा है उसमें दो ही परसेंट चांसेस हैं डिफेक्टिव होने की। अब बोल रहा है क्या, a bolt is if the bolt drawn is found to be defective, अब ये कंफर्म किया, फिर से कंफर्म किया, तो इसकी प्रोबेबिलिटी आ गई नीचे। तो हमने बोला कि bolt drawn is found to be defective, defective तीनों में हो सकते हैं। तो हमने बोला कि वो जो बोल्ट होगा वो ए पे बना हो इस बात के चांसेस टू बाई टेन, ट्वेंटी परसेंट, और गिवन दैट वो ए पे बना है उसके डिफेक्टिव होने की प्रोबेबिलिटी थ्री परसेंट, मतलब थ्री बाई हंड्रेड। प्लस हो सकता हो बोल्ट बी पे बना हो थ्री बाई टेन और वो डिफेक्टिव हो चार बटा सौ, प्लस फाइव बाई टेन और वो डिफेक्टिव हो टू बाई टेन। तो हमने नीचे क्या लिख दिया, the bolt drawn is found to be defective. अब बोला है क्या, then the probability that it is manufactured on the machine C, तो मशीन सी वाला लिख देते ऊपर। तो है कि नहीं, सिंपल एकदम बेस थ्योरम, अगर लगे आपको तो बताइएगा, है ना। ये सौ था तो ऊपर बना दस और नीचे बना दस और बारह बाईस और तीन नीचे अट्ठाईस, तो दो पंजे दस और फोर्टीन टाइम्स। तो हम लोग बोल सकते हैं सीधा सीधा आंसर इसका कितना आएगा, फाइव अपॉन फोर्टीन। तो this was Bayes theorem question है ना। ठीक है, अब एक चीज पे हम आते हैं जिसको हम लोग क्या कह रहे हैं, ज्योमेट्रिकल प्रोबेबिलिटी, है ना, ज्योमेट्रिकल प्रोबेबिलिटी। इसमें बहुत ज्यादा तो मैं कहानी नहीं सिखाऊंगा, बस सिंपल सी बात कहूंगा कि मान लीजिए कि एक लाइन है ए बी लाइन सेगमेंट, और इस लाइन सेगमेंट के ऊपर हम एक कोई पॉइंट रैंडमली सेलेक्ट कर रहे हैं, कंटिन्यूअस सैंपल स्पेस है ना, ज्योमेट्रिकल प्रोबेबिलिटी मतलब कंटिन्यूअस सैंपल स्पेस।
को बोले थोड़ी इसकी फील दिला दो सर। तो जैसे अभी तक हम जितने भी सैंपल स्पेस डिस्कस करते आ रहे थे ना, वो सब डिस्क्रीट थे कि वन था, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव, फाइव के बाद सिक्स, है ना, डिस्क्रीट है। वन पॉइंट वन नहीं था, जैसे हमने बोला ना कि डाइस को थ्रो किया तो one point one, one point two ये सब नहीं है। बट यहाँ कंटिन्यूअस सैंपल स्पेस, हम लोग यहाँ क्या कह रहे हैं कि ये पॉइंट जो है उसको हम लोग रैंडमली उठा रहे हैं किसी लाइन सेगमेंट ए बी से। अब इस बात की प्रोबेबिलिटी बतलाओ कि वो लाइन सेगमेंट पी क्यू पे फॉल करे और पी क्यू जो है वो ए बी में कंटेन होना चाहिए ना। पी क्यू ऐसा नहीं कि इधर बाहर की साइड कहीं हो, है ना, तो फिर उसकी प्रोबेबिलिटी जीरो आ जाएगी। तो हम लोग बोल सकते हैं कि अगर वो पी क्यू इसमें है तो आप कोई बोले कि sir what is the probability कि भाई सर कितने पॉइंट्स हो गए इनफाइनाइट और कितने सिलेक्शन में है इनफाइनाइट, तो ऐसे तो नहीं निकलेगा। फिर इसमें हम कहानी क्या बोलते हैं कि जो टोटल लेंथ है वो नीचे रहेगा सैंपल स्पेस के हिसाब से, लेंथ ऑफ ए बी, और ये जो लेंथ है ना फेवरेबल उसको ऊपर रखते हैं, यानी कि लेंथ बाई लेंथ रखते हैं ना, favourable length upon total length. ऐसे ही मान लो कि कोई एक एरिया है एस, इससे हम एक पॉइंट रैंडमली उठा रहे हैं तो ये भी कंटिन्यूअस सैंपल स्पेस है, कितने भी पॉइंट्स ले सकते हैं ना अंदर से, और ये किसी एरिया ए में फॉल करें जो कि एस में इंक्लूडेड है, तो फिर अगर आप कोई प्रोबेबिलिटी पूछ रहे हैं तो इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट तो नहीं बोलेंगे, हाँ टोटल एरिया ए अपॉन मतलब एरिया ए और एरिया एस, इसका रेशियो आ जाएगा। तो ये है आपका ज्योमेट्रिकल प्रोबेबिलिटी या कंटिन्यूअस सैंपल स्पेस। इस पे भी सवाल पूछा है इन्होंने। आ, इसमें कह रहे हैं कि let A be the event, हम लोग पढ़ाते हैं, है ना, पूछा है, अच्छी बात है, और ये भी सवाल करवाते हैं, लेकिन ये थोड़ा अलग तरीके से उन्होंने लिखा है। Let A be the event that absolute difference between the two randomly chosen numbers. तो absolute difference between two numbers, तो हम लोग बोले कि एक नंबर x मान लिया, दूसरा y मान लिया, तो x माइनस वाई का डिफरेंस, एब्सोल्यूट डिफरेंस तो मतलब ये हो गया इज लेस देन और इक्वल टू a, तो मतलब x माइनस वाई a या a से छोटा है। तो इसकी प्रोबेबिलिटी बोल रहा है कि इतनी है, तो a की वैल्यू बतलाइए, और ये x और y दोनों जीरो से सिक्सटी है। तो वैसे तो क्लासेस में इस तरह के इलस्ट्रेशंस हम और भी लेते हैं, तो अगर आपके उसमें करवाया गया हो क्लासेस में तो आप जरूर उसको रेफर कर लीजिएगा। देखिएगा अब इसका सैंपल स्पेस प्लॉट करना है is the one of the big important thing. कि हम लोग बोले x भी जीरो से साठ है और y भी जीरो से साठ है, तो हम इसको एक्सिस में ले लेते हैं, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस। तो हमने बोला कि x भी जीरो से साठ है और y भी जीरो से साठ है, तो ऐसे बना लो सिक्सटी बाई सिक्सटी का स्क्वायर, ये पॉइंट सिक्सटी बाई सिक्सटी है। तब आप सोचो इसके बीच का कोई भी पॉइंट लोगे तो वो सैंपल स्पेस ही तो कहलाएगा। जैसे x की वैल्यू आपने मान लीजिए जीरो ली और y sixty लिया, तो x जीरो y सिक्सटी ये पॉइंट आ गया। कोई बोले x की वैल्यू मैंने वन ली और y लिया सिक्सटी, तो y सिक्सटी यानी यहां आएगा पॉइंट। कोई बोले फिफ्टी नाइन ये लिया, तो इसके अंदर का पॉइंट जो भी है ना वो सब एक सैंपल स्पेस है। तो ये टोटल एरिया हो गया सैंपल स्पेस। तो यानी कि नीचे कितना आ जाएगा भैया, छत्तीस सौ।
ये टोटल एरिया हो जाएगा। आपको बोले कि सर फेवरेबल कैसे निकालेंगे, तो ये कंडीशन फॉलो करेगा। तो x माइनस वाई की वैल्यू माइनस ए से, तो हमें दो लाइंस ड्रॉ करनी पड़ेंगी, है ना। ए ऑफ कोर्स पॉजिटिव ही होगा, तो x minus y equal to A वाली एक लाइन आएगी, ये लाइन आएगी, ठीक है। देख रहे हो ना कि x minus y equal to A जो लाइन है, अगर मान लीजिए प्लॉट करते हैं आप, आ, तो <laughs> ऐसे डिवाइड कर लीजिए तो आपका x इंटरसेप्ट a आ जाएगा और y इंटरसेप्ट माइनस ए आ जाएगा ऐसा। और इक्वालिटी इधर वाला प्लॉट करोगे ना तो ये ऐसा ऐसा लाइन आएगा कि अब इसका x intercept, sorry y intercept a आएगा और x इंटरसेप्ट माइनस ए ये। आपको बोले x minus y minus a से a वाला रीजन कौन सा हुआ मेरे भाई, ये वाला रीजन हुआ, ये वाला रीजन हुआ। तो ये है आपका फेवरेबल रीजन। तो ये फेवरेबल रीजन कैसे निकालें सर, तो टोटल एरिया में से घटा देते हैं। क्या घटाएं सर, टोटल एरिया में से हम इन दोनों एरियाज को घटा देते हैं। अब ये दोनों एरिया निकालना सिंपल है, है ना, दोनों एक तो इक्वल होगा, सिमेट्री हाईली हाईली सिमेट्रिक है। और ये वाली लाइन में ध्यान से देखिए कि x की वैल्यू 60 है, तो y निकालना पड़ेगा यहां से। तो y कितना आएगा देखिएगा, y by a equal to sixty by a minus one, है ना। तो यानी y की वैल्यू मेरे ख्याल से दोस्त आ रही है 60 माइनस ए, तो ये वाली वैल्यू जो होगी 60 माइनस ए हो गई, तो ये हो गया बेटा 60 माइनस ए। को बोले ये वाला लेंथ सर, ये भी 60 माइनस ए, क्योंकि ये वाला लेंथ ए है और ये 60 है यहां से यहां तक, तो ये 60 माइनस ए। तो मैं बोलूंगा कि इसका एरिया ट्वाइस घटाना है, तो यानी कि टू टाइम्स है ना एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल, तो half into 60 minus a into 60 minus a, 60 minus a का whole square, and that is 11 upon 36। ये कैंसिल आउट हो जाएगा। So I think this is one, या फिर इसको घटा के लिख लो ना, 3600 माइनस 3600 माइनस ए स्क्वायर और प्लस 120 ए, निकाल के देख लेना आप, और नीचे 3600 इक्वल टू ग्यारह बटा छत्तीस। तो मुझे लग रहा है ये 100 बार में जाएगा, ये गया है ना, चेक करना पड़ेगा क्या क्या वैल्यूज आ रही हैं, या परफेक्ट स्क्वायर से काम चल जाता। एक काम करते हैं, आ, इसको लिख लेते हैं one minus sixty minus A का whole square upon thirty six hundred equal to ग्यारह बटा छत्तीस। इसको इधर ले आइए तो सिक्सटी माइनस ए का whole square upon three six double zero equal to one minus ग्यारह बटा छत्तीस, तो नीचे छत्तीस और ऊपर मुझे लग रहा है पच्चीस, तो ये हंड्रेड टाइम्स, तो सिक्सटी माइनस ए की वैल्यू आ जाएगी मुझे लगता है plus minus of five into ten, है ना, फाइव इंटू टेन मतलब फिफ्टी, तो ए की वैल्यू एक तो आ जाएगी एक सौ दस विच इज नॉट पॉसिबल, और दूसरा शायद टेन आएगा, तो एक सौ दस तो मेरे ख्याल से ये साठ <laughs> से ऊपर चला जाएगा, ए की वैल्यू साठ से ऑफकोर्स कम होगी, तो मुझे लग रहा है कि ए की जो वैल्यू आनी चाहिए that value should be what ten, है ना, चेक कर लो एक बार, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ए की वैल्यू टेन आ जाएगी। मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन भी आ, इस पे भी आता है, जैसे अगर कोई कोई ऐसा हो ना कि कभी कभी कुछ एक्सपेक्टेशंस निकालने के लिए आते हैं आ, कि मान लो कि हम कुछ अमाउंट एम इन्वेस्ट करते हैं इन सम वेंचर, वेंचर मतलब रिस्क टेकिंग थिंग है, रिस्क रिस्क वाली जो चीज होती है। अगर कोई बोलता है कि P is the chances of successful, कि वो वेंचर सक्सेसफुल हो जाए, और एम जो है वो अमाउंट है uh, जो कि एक पर्सन को मिलता है इन केस ही सक्सेसफुल, तो हम बोले कि P into M is the expectation. इस पे जो सवाल होंगे आप संकल्प पीवाईक्यू सीरीज जरूर देखिएगा, है ना, संकल्प पीवाईक्यू सीरीज, उसमें मिल जाएगा इससे रिलेटेड सवाल एक्सपेक्टेशन से। तो कुछ खास नहीं है, जैसे कोई वेंचर है जिसकी सक्सेस की प्रोबेबिलिटी अगर मान लीजिए पी है, और अगर वो सक्सेस होता है और हमें एम अमाउंट ऑफ मनी मिलता है, तो हम बोलते हैं कि उसकी मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन या सिंपली एक्सपेक्टेशन क्या हो जाएगी, पी इंटू एम, है ना, this is going to be P into M. तो सिंपल है, प्रोबेबिलिटी और जो पैसा मिलने वाला था उनका मल्टीप्लीकेशन एक्सपेक्टेशन कहलाता है। और इस पे संकल्प पीवाई की सीरीज जरूर देखिएगा, उस पर मिल जाएंगे आपको सवाल, है ना। फिर एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो उसको बस ध्यान रखिएगा कि उसको करते कैसे हम लोग। बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, है ना, ये स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है प्योरली, है ना। आ, मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूं क्या है। जैसे अगर आपने देखा होगा कि हमारे पास दो चीजें थी, है ना, नंबर ऑफ सक्सेस, जैसे हमने बोला x इक्वल टू आर और उसकी प्रोबेबिलिटी, है ना, एक सक्सेस की प्रोबेबिलिटी, सॉरी जीरो सक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्या थी, एन सी जीरो पी की बार जीरो इंटू क्यू की बार एन। को बोले एक सक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्या थी भाई, अभी निकाल के बतलाया ये फॉर्मूला है ना, पी की बार वन क्यू की बार एन माइनस वन। ऐसे ही आर सक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्या होगी भाई, अभी बताया था एन सी आर, पी की बार आर क्यू की बार एन माइनस आर. और ऐसे मैक्सिमम कितने सक्सेस हो सकते थे, एन।
तो that is N C N, P की बार एन, क्यू की बार zero. This is a, this is a probability distribution. अब अगर आप इस नीचे वाले का सम देखिएगा तो दिस इज वन। जैसे आप इसको निकालिएगा ना, एन सी जीरो, पी की बार जीरो, क्यू की बार एन, जो प्रोबेबिलिटीज का सम है दैट इज वन। ये आप देख सकते हो कि एक बाइनोमियल एक्सपेंशन लिखा जा रहा है। This is going to be Q plus P की बार एन, और आपको बताया था कि ये सक्सेस और ये फेलियर का जो चांसेस का सम है दैट इज वन। तो एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन हमें क्या बतलाता है, दिस टेल्स अस कि how a total probability of one is distributed over a random variable which denotes the number of success. मतलब ये जो वन की प्रोबेबिलिटी है वही कुछ इसमें गई, कुछ इसमें, कुछ इसमें, मतलब वन की प्रोबेबिलिटी को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। किस चीज पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है? नंबर ऑफ सक्सेस। तो यानी कोई भी प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करते हैं तो दिस टेल्स अस कि टोटल प्रोबेबिलिटी वन को किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है उस पर्टिकुलर सिस्टम में, यानी कि आर सक्सेस के लिए क्या है, टू सक्सेस के लिए क्या है, दस सक्सेस के लिए क्या है। तो इस तरीके से हम लोग बोले कि total probability of one has been distributed. इसमें दो तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ध्यान रखिएगा कि अगर आपको मीन निकालने के लिए बोलता है बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का, आपको बोले सर मीन कैसे निकलता है, वही sigma F I X I upon sigma F I. को बोले सर इसमें एफ आई कौन है, फ्रीक्वेंसी कौन है, तो प्रोबेबिलिटी इज द फ्रीक्वेंसी कि ये वाला कितनी बार अपीयर हुआ है, ऐसा एक फील दे रहा है ना। तो probability is the frequency here, है ना, और ये हो गया आपका एक्स आई वाली चीज। तो हम लोग बोले कि इसका जब एफ आई एक्स आई का सिग्मा लगाओगे तो एक बाइनोमियल का सवाल बनेगा, और अल्टीमेटली जो मीन आएगा ना, मीन वो कितना आएगा आपका बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का मीन क्या आएगा, एनपी, और उसको याद रख सकते हैं नो प्रॉब्लम, है ना। तो क्या आपको मीन याद रखने में कोई प्रॉब्लम है? आंसर इज नो प्रॉब्लम, और वहां से एनपी आ जाएगा। वेरिएंस सिग्मा स्क्वायर जिसको हम कहते थे, है ना, तो वो आ जाएगा एनपीक्यू, नो प्रॉब्लम क्यू, है ना। तो वेरिएंस अगर आपको याद रखना है तो नो प्रॉब्लम क्यू, और स्टैंडर्ड डेविएशन अगर आपको याद रखना है तो that is of course variance अगर याद है तो स्टैंडर्ड डेविएशन उसका स्क्वायर रूट होता है, तो that is root and root of no problem Q, है ना। तो ये हमें बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए याद रखना है क्योंकि इस पर डायरेक्ट सवाल आते हैं। कोई भाई इसमें कह रहा हमारा कि एक बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है sum and product of mean and variance. तो what is mean? Mean is no problem. What is variance? No problem क्यों? तो बोला है कि इसका जो सम है मतलब एनपी प्लस एनपीक्यू, है ना, this is going to be five. और कोई बोले इसका जो प्रोडक्ट है यानी कि no problem into no problem Q, इसका जो प्रोडक्ट है दैट इज सिक्स, तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। तो मतलब दो इक्वेशन है और p प्लस क्यू वन है, है ना। तीसरा एक और कंडीशन है हमारे पास p plus q equal to one वाला। तो बच्चों इसको हम लोग देख सकते हैं कि n square p square q equal to six, और इसको दोनों साइड स्क्वायर कर दो तो एन पी कॉमन लोगे तो एन स्क्वायर पी स्क्वायर और वन प्लस क्यू का होल स्क्वायर इक्वल टू पच्चीस। डिवाइड कर दो दोनों को तो N square P square cut जाएगा और ऊपर आ जाएगा आपका one plus q square plus two q upon q equal to twenty five by six. ठीक है भाई, अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लो तो सिक्स क्यू स्क्वायर और यहाँ बारह क्यू और माइनस पच्चीस क्यू इज माइनस तेरह क्यू और plus six equal to zero. तो यहाँ से पी की जो वैल्यूज आएंगी दो आएंगी, है ना, सॉरी क्यू की, क्यू की दो वैल्यूज आएंगी, है ना। क्वाड्रेटिक सॉल्व कर लीजिएगा, two by three, three by two, हाँ थ्री बाई टू प्रोबेबिलिटी है तो पॉसिबल नहीं है, वन से बड़ी है, तो क्यू की वैल्यू टू बाई थ्री हो गई है। क्यू टू बाई थ्री है तो पी प्लस क्यू अगर वन है तो पी की वैल्यू हो गई वन बाई थ्री। और इसको यूज कर लो पहले वाले को, तो N P common into one plus q होगा, तो मेरे ख्याल से five by three equal to five. तो मुझे लग रहा है एन की वैल्यू नाइन आ रही है गाइस, और हमारे को आंसर निकालना है six into nine plus P minus Q. तो पी माइनस क्यू करोगे तो two one by three minus two by three is I think minus one by three, तो चौवन माइनस दो बावन टाइप का कुछ आंसर आना चाहिए, फिफ्टी टू बॉम्बे, है ना, फिफ्टी टू। आगे आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। अगला सवाल क्या कहता है कि the probability that a random variable x takes the value small x is given by this. मतलब यहाँ एग्जैक्टली आर सक्सेस की जगह एक्स सक्सेस की बात कर रहा हूं और उसका डेफिनेशन चेंज कर दिया दोस्त। ये बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, इन्होंने अपना डिस्ट्रीब्यूशन अपने हिसाब से बना दिया। तो हम लोग बोले एक्स की value zero success, one success, two success ऐसे चल रही है। तो देख लो बिल्कुल डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूशन है। जैसे अगर कोई बोले p x equal to zero, तो भाई मेरे एक्स इक्वल टू जीरो रखोगे तो के ही आएगा थ्री की बात। अगर कोई बोले एक्स इक्वल टू वन, तो वन रखने पे कितना आएगा टू के अपॉन थ्री। कोई बोले एक्स इक्वल टू टू रख देते हैं सर, तो टू रखोगे तो कितना आएगा थ्री के अपॉन थ्री स्क्वायर। ऐसे ही चलता जाएगा। अब आप सोचना, जो मैंने अभी आपको कॉन्सेप्ट बतलाया था कि एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन क्या करता है कि how a total probability one is distributed over this x. तो यानी इन सब का जो सम होना चाहिए मेरे ख्याल से, है ना, इन सब का जो सम होना चाहिए वो वन होना चाहिए। क्यों सर? क्योंकि वन की ही प्रोबेबिलिटी को तो डिस्ट्रीब्यूट की जा रही है।
है ना। This till infinity has to be what, 1। ये अब ये एजीपी का सवाल बन गया। अब इसमें एजीपी सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे सर? कॉमन रेशियो से मल्टीप्लाई करके एक एक टर्म घटाइए, आगे बढ़ाइए ऐसा। तो अगर कॉमन रेशियो 1/3 है तो बढ़ा के ऐसे लिख दिया, अब घटा दीजिए दोनों को, तो यहाँ के, फिर two K by three, K by three, K by three, K by three square, K by three cube. अब ये जीपी बन गया जो चाहिए था हमें, and this side is 2/3। अब, आ, के अपॉन कितना जाएगा ना, 1 माइनस आर फर्स्ट टर्म और 1/3 इज द कॉमन रेशियो। तो मुझे लगता है के की वैल्यू मेरे भाई आ चुकी है कितनी, 4/9, क्योंकि 2/3 इंटू 2/3 that is 4/9। अब बोला है कि what is this probability x greater than equal to 2। तो हमने बोला कि भाई x greater than equal to 2 के लिए आप एक काम कर सकते हैं कि 1 में से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए x इक्वल टू 0 वाला और x इक्वल टू 1 वाला। अच्छा, तो x इक्वल टू 0 वाला प्रोबेबिलिटी क्या आया था सर? तो x इक्वल टू 0 वाला तो अभी निकाला था ना, k आया था, k मतलब 4/9। X इक्वल टू 1 वाला कितना आया था सर प्रोबेबिलिटी? अभी आया था 2/3, तो 4/9 अगर रखिएगा तो 8/27, यानी माइनस कितना आ जाएगा 8/27। एलसीएम है 27 एंड दिस इज 27 माइनस 12 और माइनस 8, यानी 7/27 इज द आंसर। तो आप देख लीजिए कि बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन से हटके एक अच्छा सवाल इन्होंने बना के दिया है भाई सॉल्व करने के लिए, है ना, मजाक नहीं है। <laughs> अब देखिए, अब अगला सवाल है कि coin is biased so that the head is 3 times likely to occur as tail, यानी कि ऑफ कोर्स हेड की प्रोबेबिलिटी है 3/4 और टेल की प्रोबेबिलिटी हो गई 1/4। अब बोले कि this coin is toss until a head, सुनना ध्यान से, अंटिल अ हेड और 3 टेल्स अकर, या तो हेड आए या फिर 3 टेल आ जाए, तब तक ये चलेगा trial. If x denotes the number of tosses of the coin, then the mean of x। अब यहां पे मीन निकालना है भैया, तो हम लोग इसको ऐसे सोचेंगे, फिर प्रोबेबिलिटी इधर लिख देते हैं कि मान लो कि पहले ट्रायल में ही हेड आ गया, तो पहले ट्रायल में हेड आ गया, इस बात की प्रोबेबिलिटी हो गई 3/4। दूसरे ट्रायल में हेड आ गया है ना, तो पहले पे हेड नहीं आया होगा तो 1/4, into three by four, और फिर तीन ट्रायल चला है ना, तो पहले पे भी टेल, दूसरे पे भी टेल, अब तीसरे पे हेड आ जाए तो भी रुक गया और टेल आ गया तो भी रुक गया, क्योंकि तीन टेल पे भी रुक जाता है, यानी कि तीसरे वाले की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी वन। आप चेक कर लो एक बार। अब इसका मीन निकालना है तो हम क्या करेंगे, दिस इंटू दिस तो three by four plus this into this तो थ्री बाई एट आई थिंक, और प्लस थ्री बाई सिक्सटीन है ना, थ्री बाई सिक्सटीन। और नीचे प्रोबेबिलिटीज का सम अगर आपको याद हो तो three by four plus three by sixteen और प्लस वन बाई सिक्सटीन, शायद कुछ ऐसा बनेगा, है ना। तो अगर हम इसको सिक्सटीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दे तो ये चार और ये चार, तो ये गया, और यहां भी सिक्सटीन तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर ही लो यार, तो चार तिया बारह, तीन दूनी छह और प्लस तीन, और नीचे चार तिया बारह, तीन पंद्रह एक सोलह, बारह छह अठारह तीन इक्कीस, इक्कीस बटा सोलह कुछ है क्या, हाँ। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी, है ना। तो देख लीजिएगा, मतलब अलग तरीके से पूछ भी रहा है ना। मेरे ख्याल से this is the last question, yes this is the last question guys, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन क्या है कि the random variable x follows the binomial probability distribution, है ना, बीपीडी फॉलो कर रहे हैं, for which the difference of the mean and the variance is one. तो difference of the mean and the variance मतलब एनपी और वेरिएंस वाज नो प्रॉब्लम, क्यों इज वन। तो एनपी कॉमन लोगे तो वन माइनस क्यू, और one minus Q is nothing but P, तो यानी कि यहां से NP square is I think one, NP square is I think one. अब ये बोला कि two times the probability that x equal to two हो जाए, है ना। तो हमने बोला कि भाई x इक्वल टू टू के लिए क्या करना पड़ेगा, अगर n टाइम्स है तो nc2 p स्क्वायर दो सक्सेस, q की power n minus two, three times एक ही सक्सेस है nc1 p की पावर वन और q की पावर n माइनस वन, तो ये गया और ये इधर गया तो q आ जाएगा और ये हो जाएगा n into n minus one, है ना, अपॉन टू से टू कट जाएगा, p equal to three into n into q, तो n गया। देख लो आप लोग, एक कंडीशन वहां भी है भाई मेरे, Okay okay okay, N P minus P, तो इसको ऐसे करो ना, N P minus P, P को उधर ले जाओ तो पी प्लस थ्री क्यू हो जाएगा। एक मिनट यार, या तो हमें एक अब इक्वेशन ही बना लेनी चाहिए एन में या पी में, जो भी है। हाँ, एन को यहां से सब्सटीट्यूट कर दो तो one by P square minus one into P equal to three Q, Q is what, one minus P, तो पी में इक्वेशन बना ली मैंने। ऊपर आएगा one minus P square upon P square into P equal to three times one minus P. तो भाई मेरे ये कैंसिल आउट होगा तो एक पी नीचे, और ये कैंसिल आउट होगा तो इधर वन प्लस पी। ओके, तो यानी यहां से वन प्लस पी आ जाएगा three P, which means P की वैल्यू हाफ आ गई। पी हाफ आ गया मतलब क्यू भी हाफ आ गया। और यहां से n into one by P square मतलब one by four equal to one, तो n की वैल्यू आ गई फोर। अब तुम्हें एन स्क्वायर पी निकालना है, यानी कि सिक्सटीन इंटू हाफ मतलब एट। तो अल्टीमेटली नहीं आया। अच्छा सॉरी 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 सॉरी, ये नहीं है सवाल, यहां कुछ और लिखा हुआ है। एन स्क्वायर इंटू, यानी कि एन स्क्वायर मतलब सिक्सटीन, और p x greater than one के लिए सॉल्यूशन निकालना है। तो x greater than equal to one के लिए सॉल्व करना है तो one minus x equal to zero वाला, फिर से वही जो अभी पिछले केस में किया x इक्वल टू वन वाला, ये होगा, है ना। तो हम ले sixteen into one minus x equal to zero वाला, तो बेटा x इक्वल टू जीरो वाला क्या आएगा, एन सी जीरो, तो एन की वैल्यू तो कितनी है four, four C zero, no success, no success, तो इसकी पावर तो जीरो हो जाएगा और इसकी पावर हो जाएगा आ, कितने बार, चार बार है, तो वन बाई टू की पावर फोर मतलब one by sixteen minus x equal to one, तो फोर सी वन और एक सक्सेस हाफ और हाफ का क्यूब, तीन फेलियर, एक सक्सेस तो ऐसा आएगा। तो नाउ दिस इज सिक्सटीन माइनस, ये तो वन हो गया, तो सिक्सटीन माइनस वन है ना, और ये सोलह तो कट गया तो माइनस चार, ग्यारह है क्या, हम्म। तो I think this is going to be eleven, this is going to be eleven, देख लो एक बार, ठीक है बच्चों। तो मेरे ख्याल से ये पूरा प्रोबेबिलिटी का मैंने आपको कर दिया है, है ना, और ठीक ठाक लंबा लेक्चर्स है तो भगा भगा के मत देखिएगा, है ना, <laughs> कायदे से देखिएगा। तो मेरे ख्याल से पौने तीन घंटे का ये, और साथ ही संकल्प पी वाई क्यू सीरीज कर लीजिएगा, and I am very sure कि आपका हंड्रेड परसेंट ये काम बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं फिर अगले सेशन में। अगला सेशन वेक्टर का होगा, ठीक है। आ, कोशिश करूंगा जितनी जल्दी हो जाए।